हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर हम करेंगे एक और बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक। ये टॉपिक आपके कई नंबर का देखने को मिलता है, ठीक है। चाहे आप लोगों के पास सीडीपी हो, चाहे आप लोगों ने ईवीएस लिया हो, मैथमेटिक्स लिया हो, लैंग्वेज लिया हो, और लैंग्वेज में तो कई क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। चाहे आप लोगों ने सोशल साइंस लिया हो या साइंस लिया हो। ये टॉपिक है आज की वीडियो के अंदर जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ टीचिंग मेथड्स के नाम से, यानी कि जो आपकी शिक्षण विधियां आपके एग्जाम में देखने को मिलती है, ठीक है। बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है। जितनी भी इंपॉर्टेंट शिक्षण विधियां है जो आपके एग्जाम में देखने को मिलती है और बार बार यही रिपीट होती है, मतलब कोई ऐसी नहीं है कि कोई नई शिक्षण विधि आ जाती है, बार बार यही टीचिंग मेथड्स को एग्जामिनर आपके एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो इन सभी के ऊपर एक एक करके आज हम लोग बात करेंगे और सभी टीचिंग मेथड्स के बारे में आपको पता लग जाएगा जो आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं हम, ठीक है। गुड इवनिंग भाई सभी को, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलिए इसकी क्लास की शुरुआत कर लेते हैं। उसके अलावा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके एग्जाम तक ही आपको क्लासेज इसी प्रकार से मिलती रहेगी जो मेरे डेली टाइम 8 pm यानी कि 8 बजे से आपको देखने को मिलती है। अपने दोस्त यारों को शेयर कर दिया करो भाई, ताकि उनका एग्जाम भी यहाँ पर पास हो जाए, ठीक है। और अगर कोर्स आपको चाहिए तो मेरी SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION पर जाकर आप लोग कोर्स ले सकते हो, ठीक है। आपके एग्जाम में अभी भी एक महीने का टाइम है, सभी टीचर्स एक एक करके आपको सभी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोगों ने अभी से भी पढ़ा तो आप लोग सारे सब्जेक्ट को अपना कंप्लीट कर लोगे, चाहे पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड हो। इसके अंदर आपको मेरे वाले मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, नोट्स मिल जाते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, और एनसीईआरटी का कंटेंट देखने को मिलता है, ठीक। चलिए भैया अब शुरुआत कर लेते हैं आपके सामने और एक एक करके एक एक क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको टीचिंग मेथड्स के बारे में बताता जाऊंगा और आप लोग इसको ध्यान से समझते जाना, ठीक है जी। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भाई सभी को गुड इवनिंग। चलिए अब हम अपने मुद्दे पर आ जाते हैं, अपने टॉपिक पर आ जाते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई, आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। पोल दे दिया तूने ने, अब पोल देते आप लोग एकदम टूटोगे। <laughs> देखो पहले समझना किस मेथड की मैं बात कर रहा हूं, उसके बाद आंसर लगाना, मुझे पता है एकदम आंसर टूटने के ऊपर तैयार रहते हो, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, कौन से मेथड की बात दी हुई है। अलग अलग प्रकार के मेथड्स होते हैं। टीचिंग मेथड्स मतलब जिन मेथड्स के माध्यम से जो टीचर होता है बच्चों को पढ़ाता है। यहाँ पर बेसिकली मेथड दो प्रकार के अंदर डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। मुझे पता थी आप लोग सीधा आंसर के ऊपर टूटोगे, मैंने बोर्ड ही खत्म कर दिया। अगर मैं मेथड्स की बात करूं, जो आपकी विधियां होती है, टीचिंग मेथड्स होते हैं, तो अगर मैं इनकी बात करूं तो ये आपके दो प्रकार के अंदर डिवाइड हो जाते हैं। कौन कौन से दो प्रकार के अंदर ये आपके डिवाइड हो जाते हैं? एक होता है आपका टीचर सेंटर्ड, एक होता है आपका टीचर सेंटर्ड होता है यानी कि अध्यापक केंद्रित आपके मेथड होते हैं, और एक होता है आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है। कौन सा होता है? एक होता है आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है। कौन सा? चाइल्ड सेंटर्ड मेथड यानी कि बाल केंद्रित आपकी विधियां होती है। ये दो प्रकार के मेथड होते हैं। बेसिकली आपको सबसे जरूरी जो मेथड जानने होते हैं वो आपको चाइल्ड सेंटर्ड जानने होते हैं, बट आपके एग्जाम में टीचर सेंटर्ड भी आते हैं।
आपको ये देखना है कि आज की डेट के अंदर जितने भी सिनेरियो चल रहा है, जितने भी एजुकेशन का जो प्रारूप चल रहा है, वो बच्चे के अकॉर्डिंग चल रहा है। तो हमें आज की डेट के अंदर अगर जितने भी मेथड यूज करने हैं तो वो सभी बच्चे के अकॉर्डिंग करने हैं, जहां पर बच्चा क्या रहता है, जहां पर बच्चा एक्टिव यानी कि सक्रिय होकर अपने ज्ञान का निर्माण करता है, जहां पर हम लोग बच्चों को एक्टिव मानते हैं। और जो एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग टीचर को एक फैसिलिटेटर, एक सुविधादाता, सुगमकर्ता के रूप में माना गया है, वो सिर्फ यहां पर बच्चों को अपने ज्ञान की रचना करने में हेल्प उसको करता है, उसको सुविधा यहां पर देता है, ठीक है। तो टीचर सेंटर्ड मेथड आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है, और कई मेथड आपके एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे। बट आपको जो आज की डेट के अंदर परिप्रेक्ष्य की बात करी जाए तो आपको चाइल्ड सेंटर्ड मेथड का यहाँ पर यूज करना होता है, ठीक है। अब कौन सी टीचर सेंटर्ड मेथड होते हैं, कौन से चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होते हैं, अब जरा एक एक करके हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग की पद्धति का पहला चरण यानी कि पहला स्टेप है। बड़ा महत्वपूर्ण मेथड है, या मैं यूं कहूं कि आपके सीटेट के एग्जाम में लगभग हर बार देखने को मिलता है। और ये मेथड आपका समस्या समाधान विधि यानी कि आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है। कौन सा मेथड होता है? ये मेथड होता है आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड होता है, खुद आपका सीबीएसई द्वारा अप्रूव्ड होता है, ठीक है। खुद आपका ये क्या होता है, सीबीएसई द्वारा ये आपका अप्रूव्ड मेथड होता है। आज की डेट में सीबीएसई के स्कूल के अंदर बहुत इसका इंप्लीमेंटेशन हो रहा है, ठीक है। क्या होता है इस मेथड के अंदर, जैसा आपको इसके नाम से पता चल रहा है, समस्या समाधान विधि, यानी इस मेथड के अंदर हम कोई भी जो हमारे सामने समस्या होती है, फॉर एग्जाम्पल आपके सामने समस्या है सीटेट का एग्जाम, तो इस समस्या का आपको समाधान कैसे करना होता है, यहां पर वो चीजें आपको बताई जाती है। और आपके एग्जाम में सीडीपी वाले सेक्शन के अंदर कई बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से वो कारक होते हैं या कौन-कौन सी चीज है या निम्नलिखित में से कौन सा है जो समस्या समाधान में हेल्प करता है या समस्या समाधान में बाधा डालता है। तो सभी के ऊपर एक एक करके हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं, यहां पर आपके सामने नया पेज में ले लेता हूं, तो अगर मैं सबसे पहले आपके सामने बात करूं समस्या समाधान विधि की बात कर रहा हूं, ठीक है। किसकी विधि की बात कर रहा हूं मैं आपके सामने बात कर रहा हूं यहां पर समस्या समाधान विधि, ठीक है। समस्या समाधान विधि यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड की मैं यहां पर बात कर रहा हूं, जिसमें किसी समस्या का समाधान यहां पर कराया जाता है बच्चे से। बच्चे को एक थोड़ा सा हिंट दे दिया जाएगा। मैंने जैसे कहा कि आपके सामने समस्या है सीटेट का एग्जाम, ठीक है, और ये सीटेट का एग्जाम आपको कैसे पास करना है, क्यों पास करना है, ये तो आप लोग मुझसे बेहतर बता सकते हो। तो यहां पर बच्चों को एक हिंट दिया जाता है और हिंट लेने के बाद बच्चा उस समाधान की ओर यहां पर लग जाता है। अभी जो समाधान करना होता है ये स्टेप बाय स्टेप होता है। जो एग्जामिनर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है वो इसके स्टेप में पूछता है और फिर ये कहता है कि समस्या समाधान विधि को आप लोगों को इसके एनकरेज करना चाहिए, ठीक है, और फिर कौन कौन से इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पक्ष है उसकी बात करता है। बड़ा महत्वपूर्ण है भाई, आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए समस्या समाधान विधि के अंदर सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले होता है समस्या की पहचान करना, यानी कि आइडेंटिफिकेशन द प्रॉब्लम। क्या होता है? सबसे पहले होता है समस्या की पहचान करना, यानी कि आइडेंटिफिकेशन द प्रॉब्लम। तो भाई सबसे पहले आप लोगों ने समस्या की पहचान कर ली और आपके सामने समस्या की पहचान क्या है? समस्या आपके सामने गवर्नमेंट जॉब, जॉब आपको लेनी है। कब तक निठल्ले घर के अंदर पड़े रहोगे, ठीक है, कब तक घर वालों का खाता रहो, खाते रहोगे, कब तक यूं ही डोलते रहोगे। ये मेरे वचन नहीं है, ये आपके घर वाले आपको बोलते होंगे, ठीक है। तो आपके सामने सबसे पहले समस्या की जो पहचान होती है, उसका आइडेंटिफिकेशन होता है, वो करना सबसे पहले आपके लिए जरूरी होता है। जब आप लोगों को पता चल गई भाई इतना हमें निठल्ला कहा जा रहा है, कामचोर कहा जा रहा है, नल्ला हमें कहा जा रहा है, तो जब आपने समस्या की पहचान कर ली तो दूसरे नंबर पर फिर आप लोग करते हो समस्या को परिभाषित करते हो, यानी दूसरे नंबर पर आ जाता है आपका डिफाइन द प्रॉब्लम, यानी कि समस्या को परिभाषित करना। क्या होता है? डिफाइन द प्रॉब्लम, यानी कि यहां पर समस्या को क्या किया जाता है, यहां पर समस्या को किया जाता है, उसको परिभाषित किया जाता है। अच्छा यार बहुत ताने दे रहे हैं घर वाले, ठीक है, बहुत उल्टी सीधी सुना रहे, ठीक है, अपने दोस्त यारों से कहते हैं, दोस्त यार को खुद पड़ रही होती है। उसके बाद क्या कहते हैं, चलो यार एक काम करते हैं, अपना कुछ यहाँ पर कोर्स कर लेते हैं, ठीक है, और ये टीचिंग वाला कोर्स है इसे कर लेते हैं, सीटेट के बाद गवर्नमेंट में ना लगी तो कम से कम प्राइवेट में तो कर लेंगे, ठीक है। तो आपने यहाँ पर समस्या को यहाँ पर इसको परिभाषित कर लिया, ठीक है, इसको डिफाइन कर लिया। डिफाइन करने के बाद आप तीसरे नंबर पर क्या करते हो, तीसरे नंबर पर आप लोग फैक्ट ढूंढते हो, या फिर अगर मैं ये कहूं तथ्य ढूंढते हो, और इसके साथ में आप लोग यहाँ पर हाइपोथेसिस बनाते हो। क्या बनाते हो? हाइपोथेसिस, यानी कि परिकल्पना बनाते हो। क्या बनाते हो यहाँ पर? हाइपोथेसिस, यानी कि परिकल्पना यहाँ पर बनाते हो कि भाई ये जो Sachin sir है बहुत बढ़िया तरीके से हमको पढ़ा रहे हैं, टॉपिक वाइज भी करा रहे हैं, क्लास वाइज भी करा रहे हैं, अकेले ही सारी चीजें हमको लेकर चल रहे हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा है अगर मैं इनसे यहाँ पर पढ़ता रहा तो 150 में से 160 लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। कोई कोई ऐसे होंगे जो डे ड्रीमिंग करते हैं, जैसे मैंने आपको एडोलेसेंस के अंदर बताया था। तो गधो ये वाली चीज बिल्कुल मत सोचना। जब आप लोग हाइपोथेसिस बनाया करो तो आप हाइपोथेसिस रियल लाइफ से कनेक्ट करके बनाइए कि भाई Sachin sir अच्छा पढ़ा रहे हैं, अच्छा कंटेंट दे रहे हैं, तो कोशिश करेंगे कि सीटेट के एग्जाम में 130 तो कम से कम हम लेकर आए। तो आप लोगों ने हाइपोथेसिस बनाई, फैक्ट ढूंढने चालू कर दिए, यार इनकी पुरानी वीडियो देखते हैं, इनकी मैराथन वीडियो देखते हैं जो बड़ी फेमस होती है। उसके बाद आप लोग क्या काम करते हो, जब आप लोग ये तथ्य ढूंढ लेते हो, इस प्रकार की हाइपोथेसिस आप लोग बनाना शुरू कर देते हो, फिर आप लोग करते हो यहां पर विश्लेषण करना शुरू कर देते हो। क्या काम शुरू करते हो? विश्लेषण करना, यानी कि आप लोग यहां पर एनालिसिस करना शुरू कर देते हो। एनालिसिस किस प्रकार से करते हैं? विश्लेषण के अंदर बेसिकली क्या होता है, जो समस्या होती है उसको टुकड़ों में तोड़ा जाता है। क्या होता है? उस समस्या को टुकड़ों में यहां पर तोड़ा जाता है यहां पर, ठीक है। तो आपने क्या काम करा, जो आपने तथ्य ढूंढ लिया कि भाई Sachin sir ऐसे ऐसे हमको पढ़ा रहे, तो जो आपके सामने समस्या थी इसको आपने टुकड़ों के अंदर तोड़ लिया कि भाई सीडीपी तो Sachin sir यहां पर करा रहे हैं, पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड की दोनों की करा रहे हैं, हमारी बहुत बढ़िया प्रैक्टिस हो रही है, और सीडीपी तो आंख बंद करके इनके ऊपर छोड़ देंगे और 30 में से 30 का हमारा कंसेप्ट कहीं नहीं गया, ठीक है। तो सीडीपी अलग कर लिया आपने, फिर आपने लैंग्वेज अलग कर ली, ठीक है, लैंग्वेज जो आप लोगों ने दो लैंग्वेज ली होगी, फिर आपने मैथमेटिक्स ले लिया, ईवीएस ले लिया, सोशल साइंस ले लिया, साइंस ले लिया। तो आपने क्या काम करा, सभी सब्जेक्ट को अलग अलग कर लिया और अलग अलग प्रकार से इसको आप लोग यहां पर पढ़ रहे हो, यानी कि समस्या को टुकड़ों में तोड़ लिया, यानी आपने अपने पेपर को यहां पर सब्जेक्ट में तोड़ लिया।
सब्जेक्ट में तोड़ने के बाद फिर आप लोग क्या काम करते हो, आप लोग करते हो इसका संश्लेषण करते हो। क्या काम करते हो आप लोग, इसका संश्लेषण करते हो, यानी कि आप लोग इसका करते हो सिंथेसिस करते हो। क्या काम करते हो, सिंथेसिस करते हो। जितने भी आप लोगों ने यहाँ पर इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, तथ्यों को यहाँ पर ढूंढा, तथ्यों को यहाँ पर आपने तोड़ा, तोड़ने के बाद आप लोग यहाँ पर आप लोग इसको क्या काम करोगे, यहाँ पर आप लोग इसको जोड़ते हो, ठीक है। क्या काम करते हो, यहाँ पर आप लोग इनको जोड़ते हो। भाई आपका एग्जाम आ गया, अब एग्जाम के अंदर आपने इन सभी को यहाँ पर जोड़ लिया। आपने देखा यार जैसे सीडीपी होता है, बाकी दूसरे जो सब्जेक्ट होते हैं उसके अंदर भी हमें यहाँ पर हेल्प करता है, तो आपने इसको जोड़ लिया और जोड़ने के बाद चले गए अपने एग्जाम के अंदर। एग्जाम के अंदर चले गए, या मान लीजिए आप लोग मॉक टेस्ट लगा रहे हो, मान लीजिए मेरे वाले मॉक टेस्ट लगा रहे हो और उसके अंदर आप लोगों ने देख लिया कि भाई 150 नंबर का पेपर है, कितना आपका स्कोर बन रहा है। तो यहां पर आपने क्या काम करा, जो आपका यहां पर रिजल्ट आया, चाहे सीटेट के पेपर में आए चाहे मेरे मॉक टेस्ट लगा कर आए, तो आपने उस रिजल्ट का इवैल्यूएशन करा, यानी कि उस रिजल्ट का आपने यहां का क्या क्या यहां पर उस रिजल्ट का आप लोगों ने मूल्यांकन यहां पर किया, ठीक है, क्या क्या रिजल्ट का मूल्यांकन किया। तो इस प्रकार से समस्या समाधान विधि होती है। आपके सामने कोई समस्या थी, फॉर एग्जांपल सीटेट, उस समस्या के समाधान के लिए ये ये प्रोसेस, ये ये स्टेज आप लोगों ने यहां पर अपनाई, ठीक है। अब देखिए जो क्वेश्चन आपके सामने यहां पर पूछा हुआ था, अब मैं उस क्वेश्चन के ऊपर आ जाता हूं। क्वेश्चन उसने सिर्फ बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन पूछा, उसने पूछा कि समस्या समाधान की जो मेथड होता है उसका पहला स्टेप कौन सा है। बताओ यार कितना हलवा सा क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो पहला स्टेप कौन सा होता है, पहला स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन द प्रॉब्लम। कौन सा स्टेप होता है पहला? पहला स्टेप होता है आपका आइडेंटिफिकेशन द प्रॉब्लम, यानी कि समस्या की सबसे पहले पहचान की जाती है। और सबसे लास्ट क्या होता है, यहाँ पर रिजल्ट का मूल्यांकन करना होता है। क्या होता है, रिजल्ट का मूल्यांकन करना होता है। तो आइडेंटिफिकेशन द प्रॉब्लम यानी कि समस्या की पहचान करना, इसका सबसे पहला यहाँ पर मेथड होता है, ठीक है। हाइपोथेसिस नहीं होता, डिफाइन प्रॉब्लम नहीं होता, पहला मेथड आपका ये होता है। तो ये आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। एक क्वेश्चन तो आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि समस्या समाधान विधि क्या होती है, क्या क्या इसके मेथड होते हैं। अभी खत्म नहीं हुआ क्वेश्चन, मैंने कहा ना चीजों को समझना है, ये मत सोचना कि एक क्वेश्चन है बस इसी का आंसर दे दे हमारा काम हो जाएगा। अब देखिए यहां पर आपकी स्टोरी शुरू होती है दोबारा से, ठीक है। अब यहां पर एक और स्टोरी शुरू होती है। अब यहां पर बात हो रही है आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड की आपकी बात हो रही है। तो कौन कौन से वो फैक्टर है जो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में बाधा डालते हैं, उन बाधाओं के ऊपर जरा एक एक करके मुझे बता सकते हो कौन कौन सी बाधाएं डालते हैं। जैसे आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा कार्यात्मक स्थिरता या प्रकार्यात्मक स्थिरता आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। फंक्शनल फिक्सनेस के नाम से आप लोग इसको जानते होंगे, ठीक है। आप लोग जानते होंगे इसको फंक्शनल फिक्सनेस के नाम से आप लोग इसको जानते होंगे, या एक और वर्ड आप लोगों ने सुना होगा रिस्पॉन्स सेट आप लोगों ने सुना होगा। ये काफी सीटेट के एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं। अब देखिए क्या होते हैं ये ये बेसिकली जब यहां पर प्रॉब्लम को सोल्व किया जा रहा है, समस्या का समाधान किया जा रहा है, तो यहां पर कुछ आपके ये ऐसे फैक्टर होते हैं जो समस्या समाधान में आपको हेल्प नहीं करते, मुश्किल में डालते हैं। ये क्या काम करते हैं, मान लीजिए आप समस्या का समाधान कर रहे हो, तो ये समस्या समाधान के सिर्फ एक तरीके पर केंद्रित होते हैं। किसने आपको बता दी कि भाई आपको गवर्नमेंट जॉब लेनी है तो ये किताबें पढ़ लो दो चार, उससे पास हो जाओगे। मान लीजिए आप पास नहीं हो पा रहे तो आपको अपनी स्ट्रेटेजी को चेंज करना पड़ेगा ना, जिसका एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। ये कील आप लोग यहाँ पर ठोक रहे हो दीवार के अंदर, अब ये बेचारी कील मुड़ गई तो तब तक इसको ठोकते रहोगे क्या? <laughs> तो समस्या समाधान के लिए आपको कुछ नए मेथड को यहाँ पर अपनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये दोनों के दोनों आपके मेथड, जो दोनों फैक्टर है, फंक्शनल फिक्सनेस, कार्यात्मक स्थिरता और रिस्पॉन्स सेट, इसमें इन दोनों में अगर कमी आएगी तो आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। ये बात आप लोग समझ गए। अब कुछ आपके पॉजिटिव भी फैक्टर होते हैं जो समस्या समाधान में महत्वपूर्ण होते हैं। जैसा अगर मैं बात करूं एनालॉजिकल थिंकिंग की बात करूं, किसकी बात करूं, अगर मैं आप लोगों के सामने बात करूं एनालॉजिकल थिंकिंग की बात करूं, अब देखिए एनालॉजिकल थिंकिंग के अंदर क्या होता है। एनालॉजिकल थिंकिंग के अंदर क्या होता है, जब कोई भी समस्या से मिलती जुलती समस्याओं का समाधान करने की कोशिश की जाती है तो वो आपका एनालॉजिकल थिंकिंग के अंदर आ जाता है। जब जैसे मैंने आपको कहा कि भाई आप लोगों के सामने समस्या क्या है, सीटेट का एग्जाम आपके सामने समस्या है। अभी समस्या से मिलती जुलती समस्या ले लो, मान लीजिए आप लोग मेरे वाले मॉक टेस्ट लगा रहे हो या कहीं पर भी मॉक टेस्ट लगा रहे हो, तो मॉक टेस्ट के अंदर आप लोग प्रैक्टिस करते हो, सेम वही फॉर्मेट रहता है जैसा आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलता है, उसी प्रकार के क्वेश्चन भी आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलते हैं। जब आप लोगों को पता लग जाता है भाई मेरा मॉक टेस्ट में इतना स्कोर आ रहा है, इतनी प्रैक्टिस हो रही है मेरी, ठीक है, यहां मेरी कमी है, तो ये आपको सीटेट के एग्जाम पास करने में मदद करेगा या नहीं करेगा? बिल्कुल मदद करेगा। तो समस्या के से मिलती जुलती समस्या का जब आप समाधान कर रहे हो, ये आपकी प्रॉब्लम सोल्विंग के अंदर आपको क्या करता है, आपको हेल्प करता है, एनालॉजिकल थिंकिंग होता है। इसके अलावा एक और पूछता है एग्जामिनर, सीबीएसई आपके एग्जाम में देख, देखने को मिलता है, मीन्स एंड एनालिसिस देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? मीन्स एंड एनालिसिस आपको देखने को मिलता है। मीन्स एंड एनालिसिस के अंदर क्या होता है, जो भी आपके सामने समस्या होती है उस समस्या को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया जाता है, ठीक है, यानी जो भी आपके सामने गोल है उस गोल को, लक्ष्य को उपलक्ष्यों में तोड़ लिया जाता है। आपके सामने समस्या क्या थी? आपके सामने समस्या है सीटेट, और सीटेट को आपने क्या काम करा है, सीटेट का एग्जाम आपको पास करना है, तो आपने इसके जो लक्ष्य है, ठीक है, इसको सब गोल के अंदर कन्वर्ट कर दिया कि भाई सीटेट के लिए भाई सीडीपी तो पढ़नी बहुत जरूरी है, ठीक है, दूसरे सब्जेक्ट में भी हेल्प करती है, आगे भी हमें काम आएगी, इसमें तोड़ लिया, दूसरे सब्जेक्ट में तोड़ लिया, लैंग्वेज में तोड़ लिया, मैथ में तोड़ लिया, सोशल साइंस साइंस में तोड़ लिया। इस प्रकार से आपने हर सब्जेक्ट की अलग अलग तैयारी करी, किसी के लिए एनसीईआरटी पढ़ा, किसी के लिए Sachin sir की वीडियो देखी, किसी के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाए। तो अगर किसी समस्या को आप लोग इस प्रकार से तोड़कर अलग अलग टुकड़ों में तोड़कर अलग अलग सब्जेक्ट की तैयारी करोगे तो क्या आपकी प्रॉब्लम सोल्व होगी या नहीं होगी? बिल्कुल आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो ये कुछ फैक्टर होते हैं जो बार बार एग्जामिनर आपके एग्जाम में पूछता है कि कौन से फैक्टर आपके क्या होते हैं, आपके समस्या समाधान में बाधक होते हैं, प्रॉब्लम डालते हैं, और कौन से समाधान करते हैं। I hope आप लोग इनको अच्छी प्रकार से समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए भाई बात कर लेते हैं, हम अगेन अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने हो गया, पहला क्वेश्चन आसान सा था, अब डालते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, यहाँ पर डालते हैं, ठीक है। वेरी गुड भाई, सर कोरोना आ रहा है, ठीक है भाई, देखिए थोड़ा सा सावधानी बरतना आप भी, ठीक है, कोरोना की जो न्यूज आ रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने स्क्रीन पर, दया क्लास थर्ड को पढ़ाती है, अच्छा, तो पाठ्य पुस्तक यानी टेक्स्ट बुक में दिए गए जो नाटक होता है, ड्रामा होता है, उसके शिक्षण के समय दया को किस विधि का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे कि उसके विद्यार्थी नाटक का आनंद ले सके? बताओ, ड्रामा का आनंद ले सके। यहाँ पर बात बेसिकली करी जा रही है क्लास थर्ड के बच्चों की बात करी जा रही है, ठीक है। तो कौन सी विधि का, यहाँ पर आपके सासवर वाचन की बात करी जा रही है। सासवर वाचन क्या होता है? सासवर वाचन मतलब स्वर में जब हम कोई वाचन करते हैं और उसका अर्थ यहाँ पर समझते हैं, ठीक है, तो आपका सासवर वाचन के अंदर ही आपका काउंट हो जाता है। तो ये तो आपका मेथड होने से रहा। दूसरा है भूमिका निर्वाह, ठीक है, यानी कि आपका रोल प्ले मेथड। कौन सा मेथड होता है आपका? Role play method. देखो अगर ड्रामा का आनंद लेगा यहाँ पर, ठीक है, ड्रामा ये वाला ड्रामा नहीं है जो घर के अंदर आपके ड्रामे होते रहते हैं, मियाँ बीवी के बीच में जो ड्रामे होते हैं वो ड्रामे की बात नहीं कर रहा मैं। ड्रामा मतलब किसी भी चीज के ऊपर, मान लीजिए कोई टॉपिक आपके सामने, जैसा आपने एक स्टूडेंट ने भी कहा कि सर कोरोना फिर से आ गया है, तो कोरोना के ऊपर आपको इस प्रकार से एक प्रेजेंटेशन देनी है, एक ड्रामा प्रस्तुत करना है कि कैसे कोरोना से बचाव किया जा सकता है, कौन कौन सी विधियों का यूज किया जा सकता है ताकि कोरोना के स्तर को कम किया जा सके, लोगों को बचाव किया जा सके। तो उसके लिए सबसे बढ़िया तरीका रहेगा रोल प्ले करवाओ, ठीक है। एक बच्चे को आपने कोरोना बना दिया, ठीक है, कोरोना वायरस एक बच्चे को बना दिया, एक बच्चे को आपने इसकी मेडिसिन बना दी, कोई इसकी दवाई बना दी, ठीक है, कोई जागरूकता फैलाने वाले बच्चे बना दिए। तो सबसे बेस्ट मेथड इसके अंदर आपका रोल प्ले यानी कि भूमिका निर्वाह वाला मेथड यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका मौन पठन नहीं होगा। मौन पठन ये होता है जब टीचर जो होता है चुपचाप रहता है और चुपचाप रहने के बाद बच्चे को आजादी दे देता है कि बच्चा आप लोग आपस में इंटरेक्ट करके पढ़िए, और उसके बाद फिर उनसे क्वेश्चन आंसर पूछता है जो उन्होंने यहाँ पर चीजें पढ़ी। तो मौन पठन इसके अंदर नहीं होगा और यहाँ पर पिक्चर कॉम्बिनेशन यानी चित्र संयोजन तो हो ही नहीं रहा, तो आंसर आपका सेकंड यानी कि बीबी आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई अगले के ऊपर बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सामने क्या कहता है, ये रहा आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला आपके सामने दिया हुआ है, जो टीचर होता है वो श्यामपट्ट यानी कि ब्लैक बोर्ड पर लिखता या लिखती है, वह पत्र लिखता है कि लड़के फुटबॉल खेलते हैं, राम सो रहा है। अब टीचर जो होता है वो कर्ता एवं क्रिया के संबंध के आधार पर क्रिया के नियम की व्याख्या करता या करती है। तो अध्यापक के द्वारा व्याकरण पढ़ने की किस विधि का प्रयोग किया जा रहा है वो आपको बताना है। आगमन विधि यानी कि आप लोग इसको लिखे इंडक्टिव मेथड लिखिए, क्या आप लिखिए, आप लोग इसको लिखिए इंडक्टिव मेथड। क्या लिखना है आप लोगों को? इंडक्टिव मेथड है क्या ये, क्या ये डिडक्टिव मेथड है, डायरेक्ट मेथड है या फिर आपका स्ट्रक्चरल मेथड है? ये चार मेथड आपके सामने ऐसे दिए हुए, इन चार मेथड से एक आपका मेथड डेफिनेटली एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। अब जरा इनके ऊपर हम लोग एक एक करके नजर डाल लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं अपने टॉपिक के ऊपर जो मैं आपको यहां पर समझा रहा हूं। सबसे पहले नजर डालते हैं आपके आगमन और निगमन विधि की। कौन सी विधि की? सबसे पहले नजर डालते हैं आगमन, और यहां पर आगमन विधि हो गई, इंडक्टिव मेथड हो गया, और यहां पर हो गई आपकी निगमन विधि। ध्यान से सुनना इसको आप लोगों को, ठीक है। ये आपके एग्जाम में देखने को मिलता है या इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। आगमन विधि यानी कि आपका इंडक्टिव मेथड, ठीक है, ये हो जाएगा आपका इंडक्टिव मेथड और ये हो जाएगा आपका डिडक्टिव मेथड। अच्छा मुझे ये बताओ, जीन पियाजे ने जो आपकी हाइपोथेटिकल डिडक्टिव थिंकिंग की बात करी थी तो वो आपकी किस स्टेज में आती है, जरा कमेंट बॉक्स में बताओ। और जो जीन पियाजे ने हाइपोथेटिकल इंडक्टिव रीजनिंग की बात करी थी वो किस स्टेज में आती है, कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दो। देखता हूं कितने लोग आप लोग यहां पर आंसर दे पाओगे, ठीक है। देखिए अगर मैं आपकी बात करूं इंडक्टिव मेथड की बात करूं तो ये चलती है आपकी विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती है। किसकी ओर चलती है? ये चलती है आपकी विशिष्ट से सामान्य की ओर यहां पर चलती है, ठीक है। यानी कि आपका क्या होती है, स्पेसिफिक टू जनरल होती है। क्या होती है? स्पेसिफिक टू जनरल आपके सामने देखने को मिलती है। यानी कि आगमन विधि के अंदर क्या होता है, सबसे पहले बच्चा जो होता है, ये खासकर आपके प्राइमरी क्लास के बच्चों के लिए यूज की जाती है। तो सबसे पहले बच्चों को कुछ स्पेसिफिक यानी विशेष चीजें कराई जाती है, फिर उस चीजों के, उस वस्तु के, उस कंसेप्ट से जुड़े आपको बच्चों के नियमों की ओर ले जाया जाता है, यानी जनरलाइज किया जाता है। तो आप लोग कह सकते हो कि जो आपका इंडक्टिव मेथड है, ये इंडक्टिव मेथड चलता है आपका उदाहरण से नियम की ओर। किसकी ओर चलता है? ये चलता है उदाहरण से नियम की ओर चलता है, यानी कि एग्जाम्पल टू रूल चलता है। क्या चलता है? ये चलता है आपका एग्जाम्पल टू रूल चलता है। क्योंकि देखिए छोटे बच्चों को हमको सबसे पहले एग्जाम्पल देने हैं। छोटे बच्चों तो छोड़ो, मेरी क्लास में जो बागड़ बिल्ले हैं उनको भी मैं पहले एग्जाम्पल देता हूँ, बाद में उनको रूल बताता हूँ, ठीक है। तो देखो कितनी विडंबना है। <laughs> उसके अलावा क्या होता है, ये जो आपका आगमन विधि होती है, ये आपकी मूर्त से अमूर्त की ओर चलती है। किस की ओर चलती है? ये चलती है आपकी मूर्त से अमूर्त की ओर चलती है, यानी कि आपकी कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट होती है। क्या होती है? ये होती है आपकी कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट होती है। अब देखिए जो छोटा बच्चा होता है ना, तो छोटा बच्चा किसके माध्यम से सीखता है? छोटा बच्चा माध्यम से सीखता है जो चीजें उसको दिखती हो, जिसको बच्चा पकड़ता हो। जैसे मान लीजिए आपके यहाँ पर बच्चा देख रहा होगा वीडियो और मैं उसको दिख रहा हूँ, तो हम बच्चे से कहेंगे कि बेटा आपके जो ये टीचर दिख रहे हैं इनके बारे में कुछ बताओ, तो बच्चा बता देगा कि सर हम आपको ये विद्या पढ़ा रहे हैं, सर ने वॉच पहनी हुई है, सर ने टी शर्ट पहनी हुई है, ठीक है, सर पेन का यूज कर रहे हैं। तो जो बच्चे को चीजें दिख रही है, और खासकर प्राइमरी लेवल की बात करूं तो उसको कंक्रीट लेवल पर चीजें कराई जाती है जो बच्चों को दिखाई जाती है। मान लीजिए हमें बच्चों को एडिशन के बारे में बताना है, तो हम कहेंगे बेटा दो उंगली एक पेन कितना हो गया, तो कंक्रीट फॉर्म में उसको दिखाई, ठीक है। तो आप लोग इसको कह सकते हो ये विधि आपकी क्या होती है, ये प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर जाती है। किसकी ओर जाती है? ये जाती है प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर जाती है, ठीक है। सबसे पहले हम उसको प्रत्यक्ष रूप से सिखाते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर प्रमाण की ओर लेकर जाते हैं। प्रत्यक्ष रूप से इसको दिखाया, दो उंगली और एक उंगली कितनी होगी बेटा, तीन होगी, तो फिर उसके ऊपर हम लोग प्रमाण की ओर उसको लेकर गए। तो ये मैंने आगमन विधि के बारे में आपको बताया। अब देखिए आप लोग यहां पर समझिए, जितनी भी अगर आपकी दूसरी मेथड है निगमन विधि, सेम सारी चीजें अपोजिट हो जाएगी। निगमन विधि के अंदर क्या हो जाएगा, सेम अपोजिट हो जाएगा। ये विशिष्ट सामान्य की बात कर रही है, ये सामान्य से ये आपका विशिष्ट हो जाएगा, यानी कि आपका जनरल टू स्पेसिफिक हो जाएगा। ये उदाहरण से नियम की ओर चलती है, लेकिन निगमन के अंदर क्या होते हैं, इसके अंदर पहले रूल बताया जाता है, फिर बच्चों को एग्जाम्पल बताए जाते हैं। जैसा आपने देखा होगा बच्चों को मैथमेटिक्स करानी है, साइंस करानी है, तो सबसे पहले हमें मैथमेटिक्स के रूल पता होने चाहिए। अगर आपको मैथमेटिक्स का रूल नहीं पता, ठीक है, या आपको फॉर्मूले नहीं पता, क्या आप क्वेश्चन को सोल्व कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो इसमें बच्चों को पहले रूल बताया जाता है, फिर उसके बाद उसको एग्जाम्पल की ओर लेकर जाया जाता है। ये आपकी चलती है एब्स्ट्रैक्ट से कंक्रीट की ओर चलती है, यानी कि अमूर्त से मूर्त की ओर चलती है, और ये चलती है आपकी प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर चलती है। मतलब ये सारी चीजें इसके अंदर आपकी अपोजिट हो जाती है। तो ये आपकी आगमन विधि और निगमन विधि के बारे में मैंने आपको बताया, जो आप लोगों ने यहां पर देखा, ठीक है। एक पॉइंट आपके सामने निकल कर आ रहा है, देखिए ये आप लोग और लिखिए, ये होती है आपकी स्थूल से सूक्ष्म की ओर होती है। किसकी ओर होती है? ये होती है आपकी स्थूल से सूक्ष्म की ओर होती है। किसकी ओर होती है? स्थूल से सूक्ष्म की ओर होती है। देखिए छोटा बच्चा जो होता है ना, छोटा बच्चा किसी भी चीज को देखेगा तो बिल्कुल पूरे रूप में देखता है उसको, उसके छोटे छोटे पार्ट के रूप में कभी बच्चा नहीं देखता, ठीक है। आप बच्चों से पूछोगे कि बेटा सामने आपको टीचर दिख रहे हैं तो क्या दिख रहा है, वो कहेगा मुझे सर दिख रहे हैं। लेकिन छोटा बच्चा, अगर आप बड़े बच्चों से पूछेंगे कि बताओ तुम्हें क्या दिख रहा है सर के अंदर, तो सारी चीजें बता देगा कि वो चीज दिख रही है, सर दिख रहे हैं, पेन दिख रहा है, इस तरीके से दिख रहा है। तो छोटा बच्चा सभी चीजों को पहले बड़े रूप में यानी स्थूल रूप में देखता है, फिर उसके पार्ट में यानी सूक्ष्म रूप में देखता है, ठीक है। जबकि ये अपोजिट होती है, इसके अंदर आपका सूक्ष्म टू स्थूल यहां पर चलता है। अब मेरी एक बात समझिए, और जो मैं बात आपको बता रहा हूं ये तो आपके सभी सब्जेक्ट में पूछी जाती है। जो आपकी आगमन और निगमन विधि होती है ना, जो आपकी आगमन और निगमन विधियां होती है, ये दोनों ही मेथड बच्चों को ग्रामर यानी कि व्याकरण सिखाने के लिए महत्वपूर्ण होती है। क्या होती है? बच्चे को आपको अगर व्याकरण सिखाना है ना, ग्रामर सिखाना है, तो ग्रामर सिखाने के लिए दोनों मेथड आपके बढ़िया माने जाते हैं। लेकिन यहां पर भी ट्विस्ट आता है और एग्जामिनर कई बार इसको फंसाता है। अगर मैं बात करूं प्राइमरी लेवल की, अगर मैं बात करूं प्राइमरी लेवल की बात करूं यानी प्राथमिक की बात करूं, अगर बच्चों को प्राइमरी लेवल पर आपको ग्रामर सिखाना है तो आपको इंडक्टिव मेथड यानी आगमन विधि का यूज करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं आपके अपर प्राइमरी की बात करूं तो आपको डिडक्टिव यानी कि निगमन विधि का यूज करना पड़ेगा। यहां पर कभी कंफ्यूज मत हो जाना। तो ये चीजें मैंने आपको बताई आगमन और निगमन विधि के बारे में, जो आपके सामने चीजें यहां पर दी हुई है, ठीक है। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब जरा क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेते हैं। क्वेश्चन के अंदर जो यहां पर कह रहा है वो यहां पर कह रहा है कि बच्चे आ, लड़के फुटबॉल खेलते हैं, सो रहा है, कर्ता और क्रिया के संबंध के आधार पर यहां पर चीजें बतानी है। तो व्याकरण पढ़ाने के लिए किस विधि का यूज हो रहा है बताओ? व्याकरण पढ़ाने के लिए किस विधि का यूज हो रहा है? क्या आपके इंडक्टिव मेथड का यूज हो रहा है? क्या यहां पर आपके इंडक्टिव मेथड का यूज हो रहा है, डिडक्टिव का हो रहा है, डायरेक्ट मेथड का या स्ट्रक्चरल मेथड का? बताइए सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, इसका सही आंसर आप लोग यहां पर बताइए, ठीक है। वेरी गुड भाई, ठीक है। हाँ देखिए यहां पर किसकी बात हो जाएगी, आपका इंडक्टिव मेथड यानी कि आपकी आगमन विधि हो जाएगी। कौन सा मेथड हो जाएगा? इंडक्टिव मेथड यानी कि आपका आगमन विधि हो जाएगा, क्योंकि बेसिकली हम प्राइमरी लेवल पर बच्चों की चीज समझाते हैं। दोनों ही मेथड व्याकरण पढ़ाने के लिए बढ़िया विधि होती है, बट प्राइमरी के लिए आपकी आगमन विधि बढ़िया ज्यादा ज्यादा मानी जाती है, ठीक है। क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, ध्यान से सुनना, क्वेश्चन के ऊपर फोकस मत करना, जो चीजें मैं समझा रहा हूं उसके ऊपर फोकस करना, इससे बाहर आपका मेथड नहीं आएगा। अब यहां पर बात करते हैं, हम प्रत्यक्ष विधि की बात करते हैं यानी कि डायरेक्ट मेथड की बात करते हैं। प्रत्यक्ष विधि यानी डायरेक्ट मेथड का मतलब होता है जब हमको कोई भाषा सीखनी होती है या सिखानी होती है तो उस भाषा को डायरेक्ट रूप से सीखो यानी प्रत्यक्ष रूप से सीखो। डायरेक्ट रूप से कैसे सीखना है? फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपको इंग्लिश भाषा सीखनी है, कौन सी इंग्लिश लैंग्वेज आपको सीखनी है, इंग्लिश में आपको बोलना है, तो आप लोगों को ये भाषा कैसे सीखनी है? इस भाषा को डायरेक्ट सीखो, दो चार अंग्रेज दोस्त बना लो, फेसबुक पर बना लो या मिल जाए कहीं से भी बना लो, उनके साथ बात में बात में करो, ओ हेलो जूली, हेलो टॉम, ठीक है, how are you, इस प्रकार से बात करो। तो जब आप इस तरीके से उनके साथ कम्युनिकेट करोगे या जहां पर अंग्रेज लोग ज्यादा रहते होंगे उनके साथ वहां पर रहना आप लोग यहां पर शुरू कर दोगे, तो अपने आप ही उस परिवेश के अंदर आपको वो वाली भाषा अपने आप आ जाएगी, डायरेक्ट रूप से आ जाएगी। आपने देखा होगा कुछ जो जैसे मैं अगर मैं दिल्ली की बात करूं तो वहां पर कुछ रिक्शा वाले होते हैं, ऑटो वाले होते हैं, थोड़ी बहुत उनको भी भाषा आ जाती है, क्यों? डेली वो अंग्रेजों से कनेक्ट करते हैं। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात यह आ जाती है, क्या डायरेक्ट मेथड में मदर टंग यानी मातृभाषा की जरूरत पड़ती है? मदर डायरेक्ट मेथड में आपका प्रत्यक्ष विधि के अंदर आपकी मदर टंग यानी कि मातृभाषा की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। इसके अंदर मातृभाषा का कोई भी रोल नहीं होता है। एक बात बताओ, अगर हमें इंग्लिश सीखनी है, हमें टॉम से बात करनी है, जूली से बात करनी है, तो टॉम और जूली को कौन सा हमारी हिंदी भाषा पता है, मातृभाषा पता है? वो तो इंग्लिश में ही बात कर रहे हैं। तो कैसी भाषा, कैसे सीखा जा रहा है? डायरेक्ट सीखा जा रहा है, ठीक है, डायरेक्ट मेथड से सीखा जा रहा है, मदर टंग का कुछ भी नहीं है। आप टॉम जूली को गाली दे दो, वो उधर से कहेंगे very good very good, you are my best friend. अबे जब उनको पता ही नहीं मदर टंग तो समझेंगे क्या, ठीक है ना। तो ये आपका क्या होता है, मातृभाषा का यूज इस डायरेक्ट मेथड के अंदर आपका नहीं होता है। अगर मैं बात करूं स्ट्रक्चरल मेथड की बात करूं, आपके जो आपका संरचनात्मक विधि होता है, स्ट्रक्चर मेथड होता है, जिसमें एक भाषा को आप एक स्ट्रक्चर वे में सीखते हो। मान लीजिए भाषा सीखने, उसके रूल सीख रहे हो, नियम सीख रहे हो, स्टेप बाय स्टेप आप उसको सीख रहे हो। सो आंसर की अगर मैं बात करूं, आपका इंडक्टिव मेथड हो जाएगा, बट बाकी तीनों के तीनों इसके अलावा जो मेथड थे वो भी आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में जरूर देखने को यहां पर मिलता है, ठीक है। समझ गए आप लोग इसको? चलिए बना लो एक दो टॉम जूली दोस्त बना लो, ठीक है, आपके काम आएंगे, आपको मदद करेंगे, ठीक है। जैसे फेसबुक पहले रहती थी तो एक हमारा दोस्त था, वो पता है फेक आईडी बनाता था, वो लड़का होकर लड़की की आईडी बनाता था, ठीक है, और सबसे बातें करता था, मजाक करता था, मजे लेता था, ठीक है। एक दिन पकड़ा गया, बहुत गाली पड़ी उसे। <laughs> चलो भाई अगले के ऊपर नजर डालते हैं। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, तो जो भी आप लोग टॉम या जूली अपने बनाओ, दोस्त बनाओ, देख लेना वो बाहर की कंट्री के हो, पता चला यही का कोई बागड़ बिल्ला पड़ा हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया कि चंपक लाल, वाह भाई बड़ा यूनिक नाम है, चंपक लाल प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी है, बच्चे हैं जो पहली बार आपके इंग्लिश पढ़ रहे हैं। क्या कर रहे हैं? पहली बार इंग्लिश पढ़ रहे हैं। उसको इंग्लिश पढ़ाते समय द्विभाषिक शब्द सूची का यहां पर क्या काम कर रहा है, प्रयोग करता है। द्विभाषिक शब्द सूची का प्रयोग कर रहा है, यानी कि बाइलिंगुअल वर्ड का यहां पर यूज कर रहा है, बाइलिंगुअल वर्ड का। वह किस सिद्धांत का यहां पर प्रयोग कर रहा है वो आपको बताना है। क्या यहां पर आपके टीपीआर यानी कि टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स की बात करी जा रही है जो आपके जेम्स आसन ने दी थी? क्या यहां पर आपके ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की बात हो रही है जो आपकी व्याकरण विधि की बात करी जा रही है? क्या यहां पर आपकी मौन विधि की बात हो रही है, आपके परामर्श कोर्स की बात हो रही है? अगेन बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, एक इससे पहले वाला क्वेश्चन गया था और एक ये बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दो तो आपके मतलब ऐसे ही मुझे ऐसा लगता है आपके एग्जाम में दो दोनों तो आपको इस बार भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। देखिए अब एक एक मेथड के ऊपर जरा मैं आपको समझा लेता हूं, ध्यान से सुनना, एक ही बार में आपको समझ में आ जाएगा। अगर मैं बात करूं टीपीआर टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स यानी कि आपकी समग्र भौतिक प्रक्रिया की बात करूं, जेम्स आसर द्वारा दी गई ये विधि थी। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो टीचर होता है वो टीचर देता है निर्देश। टीचर क्या काम करता है, इसके अंदर जो टीचर होता है टीचर देता है आपका निर्देश, यानी कि टीचर देता है इंस्ट्रक्शन देता है, ठीक है। टीचर क्या देता है, टीचर देता है यहां पर इंस्ट्रक्शन देता है। जैसे मैं अभी आपको इंस्ट्रक्शन दूं, जो आप लोग यहां पर वीडियो देख रहे हो, तो वीडियो जो आप लोग देख रहे हो, चलो मेरी वीडियो को यहां पर लाइक करो, ठीक है, जल्दी जल्दी लाइक करो यहां पर मेरी वीडियो को। तो मैंने आपको इंस्ट्रक्शन दे दिया और इंस्ट्रक्शन देने के बाद आप लोगों ने क्या काम करा, आप लोगों ने यहां पर रिस्पॉन्स करना शुरू कर दिया। क्या काम करना शुरू करा, रिस्पॉन्स करना शुरू कर दिया। तो आपने मेरी वीडियो को क्या काम कर दिया, लाइक करना यहां पर शुरू कर दिया।
ठीक उसी प्रकार से जब छोटे बच्चों को हम कोई चीज पढ़ाते हैं, मान लीजिए कविता पढ़ा रहे हो या उसको कहानी पढ़ा रहे हैं, तो हम बच्चों को क्या काम करते हैं, निर्देश देते हैं। अगर उसको कविता पढ़ा रहे हैं, पोएम बता रहे हैं, तो बच्चों को इंस्ट्रक्शन दिया और बच्चा फिर उस पर अपने एक्शन के माध्यम से उस कविता को करता है, ठीक है, कि पतंग उड़ी पतंग उड़ी कहां से उड़ी, इस प्रकार से, ठीक है। इतना मुझे आता है, एक बार मेरे इंटरव्यू में मैंने <laughs> तैयार करा था, तो ये थोड़ा बहुत ही मुझे आता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स, यानी जब टीचर कोई निर्देश देता है और उस निर्देश को देने के बाद जब बच्चा उसके प्रति रिस्पॉन्स करता है, तो ये आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स के अंदर आपका आ जाएगा। पहला मेथड आप लोग समझ गए, मेरा फोन फिर गया भाई अपने वाला दे, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे मेथड की, आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की बात करते हैं, व्याकरण अनुवाद विधि की। देखिए व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर क्या होता है, जब आपको कोई दूसरी भाषा सीखनी होती है, क्या होती है, फॉर एग्जांपल आपको दूसरी भाषा इंग्लिश सीखनी है, कौन सी सीखनी है, फॉर एग्जांपल आपको दूसरी भाषा इंग्लिश सीखनी है, तो इंग्लिश भाषा अगर आपको दूसरी सीखनी है तो इंग्लिश भाषा को सीखने के लिए आपको इंग्लिश की पहले व्याकरण पता होनी चाहिए। इंग्लिश का आपको ग्रामर यानी कि व्याकरण पहले यहां पर सिखाई जाती है, समझ गए आप लोग। इसलिए जो आपका जो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है, व्याकरण अनुवाद विधि है, ये एक तरीके से प्राचीन विधि है, ओल्डेस्ट मेथड है, ठीक है। ये भी आपके सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी आपकी प्राचीन विधि है, तो आपकी ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड होता है। यार अगर हमें इंग्लिश सीखनी है तो इंग्लिश सीखने के लिए इसका ग्रामर का क्या यूज करेंगे, डायरेक्ट मेथड से ना सीख लेंगे, सीधा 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 टॉम और उसके जूली से बात करके, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इस मेथड के अंदर क्या होता है, यहां पर मदर टंग का यूज किया जाता है, क्योंकि टीचर यहां पर क्या काम करता है, ट्रांसलेट करता है। मान लीजिए बच्चों को इंग्लिश सिखानी है, आप किसी कोचिंग के अंदर इंग्लिश सीखते हो तो आप पर इंग्लिश के अंदर बोल दिया कि Sachin is a tremendous player, इस प्रकार से बोल दिया। अब आपको समझ में नहीं आया यार सचिन इज अ प्लेयर तो समझ में आएगा, ट्रेमेंडस क्या होता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर टीचर ने उसको ट्रांसलेट करा, तो ट्रांसलेट करके उसकी मातृभाषा में, मदर टंग में उसको बताया। देखो ध्यान रखना, डायरेक्ट मेथड में मदर टंग का यूज नहीं होता, यहां पर टीचर मदर टंग का यूज करता है। उसके अलावा यहां पर क्या होता है इस मेथड के अंदर, इस मेथड के अंदर पढ़ने और लिखने पर फोकस किया जाता है। किस पर? पढ़ने और लिखने पर फोकस किया जाता है इस वाले मेथड के अंदर, ठीक है। और बोलने पर फोकस नहीं किया जाता, बोलने की मना की जाती है। अरे जब तक बोलोगे नहीं तो तब तक सीखोगे कैसे? तो अगर आपको इंग्लिश सीखनी है तो बोलने के ऊपर ज्यादा फोकस करना पड़ेगा ना, या लिखने के और पढ़ने के ऊपर ज्यादा फोकस करोगे। इसलिए आपका ओल्डेस्ट मेथड है, ज्यादा चल भी नहीं पाया था ये वाला मेथड आपका, ठीक है। तो ये आपकी ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड आपका होता है। अगर मैं बात करूं मौन विधि की बात करूं, मौन विधि के अंदर क्या होता है, जो टीचर होता है, टीचर चुपचाप रह के अपना ऑब्जर्व करता है बच्चों को, बच्चों को काम दे देता है। जैसा आप लोग जब स्कूल के अंदर होंगे तो टीचर कहता है भाई चुपचाप अपना सारा काम करते रहो, ठीक है। तो बच्चों को चुपचाप नहीं करना, टीचर खुद चुप हो जाता है और सभी बच्चों को देखता रहता है। जैसे अभी मैं आपको देख रहा हूं, आपके कमेंट बॉक्स को यहाँ पर देख रहा हूं, तो यहाँ पर मौन विधि होती है। तो जैसे ही टीचर अपना उन बच्चों से क्वेश्चन पूछने शुरू कर जाता है, उनसे आंसर जानने की कोशिश करता है, तो आपकी मौन विधि आपकी देखने को मिलती है। परामर्श कोर्स आपका, परामर्श कोर्स वैसे भी नहीं आएगा, आपके डिक्शनरी से संबंधित आपके संबंधित हो जाएगा। अब यहां पर द्विभाषिक शब्दों का जो यूज कर रहा है, तो द्विभाषिक शब्द किसके अंदर यूज हो रहे हैं, अब बताओ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। बीबी यानी सेकंड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है। ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, यहाँ पर द्विभाषी शब्दों का यूज करेगा। मैंने कहा Sachin is a tremendous player, तो ट्रिमेंडस, ट्रिमेंडस को यहाँ पर मातृभाषा में यूज करेगा, यानी कि बाइलिंगुअल वर्ड का यहाँ पर यूज करेगा। एक तरफ इंग्लिश में लिखेगा ट्रिमेंडस, एक तरफ हिंदी में उसका अनुवाद करके लिखेगा। सो आंसर आपका सेकंड आंसर यानी कि ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट मेथड के बारे में देखते हैं। अगला मेथड आपको कौन सा दिया हुआ है। अगला आपके सामने स्क्रीन पर आ गया कि भाषा की जो अध्यापिका है, लैंग्वेज की जो टीचर है, वो वाक्य प्रतिरूपों के दोहराव पर अधिक बल दे रही है। यानी जो आपके सामने जो सेंटेंस है, तो सेंटेंस के पैटर्न जो होता है उस पर ज्यादा फोकस दे रही है। सही से सेंटेंस बोलो, सही से लिखो, सेंटेंस में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके नंबर भी देते थे जो डिक्टेशन, जिसको इमला बोलते हैं फिर आपका, ठीक है। तो सेंटेंस के पैटर्न पर अधिक बल दे रही है, अच्छा ठीक है भाई, बजाय कि उनके अर्थ समझने पर, ठीक है। उसका मतलब अर्थ समझने से नहीं है, वो तो करिए बढ़िया बढ़िया लिखो, बढ़िया नंबर दूंगी ताकि मुझे सब बढ़िया बताएंगे यहाँ पर, ठीक है। <laughs> तो वह किस मेथड, किस विधि का यूज कर रही है वो आपको बताना है। क्या ये आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है, क्या आपका ऑडियो लिंगुअल मेथड है, यानी कि श्रव्य भाषिक विधि है। देखो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड तो आपका होने सरा, क्योंकि यहां पर वो सेंटेंस के पैटर्न के ऊपर फोकस कर रही है, समझने के ऊपर फोकस नहीं कर रही। देखो जो आपकी ये श्रव्य भाषिक विधि है, जिसको आर्मी विधि के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस विधि को आर्मी विधि के नाम से या सैनिक विधि के नाम से जाना जाता है। तो पता है इसका नाम आर्मी, आर्मी विधि क्यों पड़ा, ठीक है। देखो जो आपकी श्रव्य भाषिक विधि है, इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपको दूसरी भाषा सीखनी है, फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है, तो फॉरेन लैंग्वेज सीखने के लिए उस भाषा को आप सुनिए और बोलिए। तो ये जो आपकी विधि बनाई गई थी जब आपका द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, सेकंड वर्ल्ड वॉर हुई थी, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर इस वाली मेथड का यूज किया था। वहां के जो सैनिक थे उन सैनिकों को दूसरी भाषा सिखाने के लिए इस मेथड का यूज हुआ था, श्रव्य भाषिक विधि का, जिसको आप लोग आर्मी विधि के नाम से भी यहां पर जानते हो। उनको वो भाषा सुनाई जाती थी, उसको बोलते थे, तो वहां पर इस वाले मेथड का यूज किया गया था, ठीक है। अब यहां पर वो क्या काम कर रही है, वो अर्थ समझने पर फोकस नहीं कर रही, वो कह रही है कि सेंटेंस के पैटर्न पर ध्यान दे रही है कि अर्थ मत समझो, पैटर्न पर बस बिल्कुल ध्यान दो। परिस्थिति अनुसार उपागम की बात नहीं कर रही, संप्रश्नात्मक उपागम, यानी यहां पर बात हो रही है आपकी कम्युनिकेटिव अप्रोच की। ये पूरा का पूरा मैंने क्वेश्चन लिया हुआ है, अभी आपके सामने आएगा तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो यहां पर कौन सा मेथड हो जाएगा, यहां पर आपका सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, बीबी यहां पर आपका आंसर सही हो जाएगा, श्रव्य भाषिक विधि हो जाएगी, ऑडियो लिंगुअल मेथड हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ पैटर्न पर फोकस कर रही है, सुनने के ऊपर फोकस कर रही है, अर्थ समझने के ऊपर फोकस नहीं कर रही, ठीक है। इसलिए आपकी इतनी ज्यादा चली भी नहीं आपकी श्रव्य भाषिक विधि। बीबी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। और मेथड आपके कंप्लीट हुए, ठीक है। तो पता चल गया आपको आर्मी विधि कौन सी विधि होती है, <laughs> सैनिकों के लिए बनाई गई जो विधि थी। देखिए अगला मेथड जो मैंने अभी इससे पहले आपको बताया, प्रत्यक्ष विधि यानी कि डायरेक्ट मेथड, यानी जब किसी भाषा को डायरेक्ट सीखा जाता है, हेलो टॉम, हेलो जूली, ठीक है, समझ गए आप लोग। तो ये किसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा कथन आपका सही है। अच्छा मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, ठीक है, इसके साथ में क्वेश्चन है, वो आप लोग यहां पर क्वेश्चन बताओ, ठीक है। अभी देखो आपको बताता हूं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा गया है। मैं यहां पर बात कर रहा हूं डायरेक्ट मेथड की बात कर रहा हूं। किसकी बात कर रहा हूं? डायरेक्ट मेथड की यहां पर बात कर रहा हूं। मुझे बताइए कि बच्चों को अगर हमें भाषा सिखानी है डायरेक्ट मेथड में तो हमको यहां पर आगमन विधि का यूज करना पड़ेगा या फिर हमको यहां पर निगमन विधि का यूज करना पड़ेगा। अगर हम डायरेक्ट मेथड से सिखा रहे हैं, बताओ सही आंसर इसमें से क्या हो जाएगा। या फिर आप लोग कहोगे कि दोनों का करना पड़ेगा या फिर करना पड़ेगा इनमें से कोई नहीं, बताओ, या फिर करना पड़ेगा इनमें से कोई नहीं, बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें से, ठीक है। एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है आपके, बताओ सही आंसर क्या होगा। तब तक मैं आपके इस वाले क्वेश्चन के ऊपर चल लेता हूं जो यहां पर आपको दिया हुआ है कि जो डायरेक्ट मेथड है उसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा कथन सही है, जरा उसके ऊपर हम लोग यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। चलो भाई देखते हैं। डायरेक्ट मेथड का उद्देश्य विद्यार्थियों को दैनिक स्थितियों में भाषा प्रयोग में मदद करना नहीं है। गलत यार। <laughs> डायरेक्ट मेथड इसलिए तो सिखाई जाती है ताकि जो डेली एक्टिविटीज होती है, डेली की जो रोजमर्रा की हमारी जिंदगी है, उसमें भाषा प्रयोग में मदद की जा सके, भाषा सिखाई जा सके, ठीक है। तो इसने कह दिया नहीं है तो गलत हो गया। दूसरा है कि डायरेक्ट मेथड का उद्देश्य विद्यार्थियों को केवल कक्षा में भाषा प्रयोग के लिए मदद करना है। और मान लो एक दिन जूली मिलने आ गई, जूली ने कहा कि आप कहां पर हो बागड़ बिल्ले, तो आपने कहा कि मैं तो अभी यहां पर हूं, ठीक है। तो टूटी फूटी हिंदी में कह दिया, जूली बेचारी इंतजार करके वापस चली जाएगी। क्यों? क्योंकि आप लोगों को सिर्फ क्लास में सीखनी है, तो क्लास के अलावा सारी जगह आपको सीखनी है, ठीक है। वरना जूली ऐसी बाहर से मिलकर चली जाएगी कि बहुत बेकार निकला बागड़ बिल्ला, ऐसी चला गया, ठीक है। तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। डायरेक्ट मेथड का उद्देश्य विद्यार्थियों को दैनिक स्थितियों में भाषा प्रयोग यानी लैंग्वेज के यूज में मदद करना है, बिल्कुल ठीक बात है। यहां पर इसने कहा था मदद करना नहीं है, जबकि इसका मदद करना होता है। सो आंसर यहां पर आपका थर्ड से हो जाएगा। डायरेक्ट मेथड का उद्देश्य विद्यार्थियों को पाठ्य सामग्री का अनुवाद करके भाषा, व्याकरण व शब्द भंडार के प्रयोग में मदद करना है। तो ये व्याकरण और शब्द भंडार के ऊपर फोकस करता है, ये तो सीधा सीधा कैसा सूधा सूधा। <laughs> तो आंसर आपका यहां पर हो जाएगा थर्ड आंसर सही हो जाएगा। अब जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था डायरेक्ट मेथड के अंदर भाषा सिखानी है, आगमन विधि का यूज करोगे, निगमन का करोगे, दोनों का या एक का करोगे, इसके बारे में आप लोग यहां पर बताइए, ठीक है। डिडक्टिव मेथड का यूज करोगे, जो डिडक्टिव मेथड का यूज करेगा वो अपने मुंह पे एक थप्पड़ मार ले। अरे गधो एक बात तो बताओ, डायरेक्ट मेथड सीधी सीधी भाषा यहां पर सीखी जा रही है, अगर आपको नियम ही जानने तो डायरेक्ट मेथड में क्या जानने की जरूरत है। अगर यहाँ पर जूली से बात करोगे, यहाँ पर टॉम से बात करोगे तो उनसे पहले रूल जानोगे, वो कहेंगे जा काम करे, कोर्स ले ले, कोई इंग्लिश का वहां से सीख ले। तो वहां पर तो एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोग सीखोगे और धीरे धीरे करके अपने कंसेप्ट बनाते जाओगे। अच्छा अगर टॉम कह रहा है खाने आपको खाना है तो खाने के लिए ये सेंटेंस यूज करने हैं, आज मैं घूमा था तो ये सेंटेंस यूज करने हैं, तो आपका आगमन विधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आगमन विधि यहां पर आपका हो जाएगा, ठीक है। उल्टे सीधे कुछ भी देते रहते हो हवा में आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तभी मैं कहता हूं कि जो मैं यहां पर चीज आपको समझाता हूं ना, सिर्फ क्वेश्चन आंसर के ऊपर फोकस मत करा करो, क्वेश्चन पढ़ा आंसर निकल लिया, उससे संबंधित सभी कंसेप्ट के बारे में समझा करो और फिर ये समझा करो एग्जाम में क्या चीज आई हुई है, ठीक है। तो पूरा डिटेल में समझा करो आप लोग, ठीक।
अगला क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर क्या आया हुआ है। क्वेश्चन आपके सामने दे दिया, निम्नलिखित में से अध्यापक द्वारा अपनाई गई कौन सी मेथड, कौन सी विधि है जो अधिगम प्रक्रिया यानी कि लर्निंग प्रोसेस में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका यानी कि उनके एक्टिव रोल को कम महत्व देता है। बताओ, जहां पर बच्चा एक्टिव नहीं है, जहां पर बच्चा कम एक्टिव है, या कह सकते हो बच्चा पैसिव है, निष्क्रिय है, तो क्या आपका लेक्चर मेथड है, इंक्वायरी मेथड है, डिस्कशन मेथड है, या फिर आपका डिस्कवरी मेथड है? बताओ इसका सही आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, ठीक है। वेरी गुड भाई, आप लोग तीस हजार लाइव की ओर धीरे धीरे करके बढ़ते जा रहे हो, ठीक है। तो इस बार इससे अगर हमारा तीस हजार लाइव होता रहा ना, ठीक है, तो मेरे ख्याल से आप लोग इस बार जो मैराथन क्लास अगर ऐसे आप लोगों ने कहा तो मैं जरूर कराऊंगा और उसको हम एक लाख लेकर जाएंगे इस बार, ठीक है। किसके साथ जा रहे हो? बिल्कुल ठीक बात है, लेक्चर मेथड। कौन सा मेथड आपका? लेक्चर मेथड। क्या होता है? लेक्चर मेथड, ठीक है। ये होता है आपका टीचर सेंटर्ड मेथड होता है। कौन सा मेथड होता है आपका? टीचर सेंटर्ड मेथड होता है। इसके अंदर जो सेंटर में होता है टीचर रहता है, जो एक्टिव रहता है वो टीचर एक्टिव रहता है, स्टूडेंट ज्यादा एक्टिव नहीं रहता, ठीक है। ये जो मेथड यूज किया जाता है ये आपका प्राइमरी लेवल पर तो आपका, या कह सकते हो एक तरीके से एलिमेंट्री लेवल पर तो आपका एक तरीके से यूज नहीं किया जा सकता, बड़ी क्लास के अंदर ये आपका यूज किया जा सकता है। किसके अंदर? बड़ी क्लासेस के अंदर यूज किया जाता है। जैसा आपने देखा होगा बहुत बड़े बड़े जो प्रोफेसर होते हैं जब कॉलेज के अंदर होते हैं तो लेक्चर मेथड का यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन छोटी क्लास के अंदर आप बच्चों को लेक्चर देते जा रहे हो तो बच्चा नहीं सीखेगा। छोटे बच्चे जो सीखते हैं वो सीखते हैं एक्टिविटीज के माध्यम से, छोटे बच्चे जो चीजें सीखते हैं वो सीखते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से, ठीक है। तो आपका लेक्चर मेथड हो जाएगा जो बच्चों के रोल को कम महत्व देता है। इंक्वायरी मेथड, जहां पर बच्चा क्वेश्चन पुटअप करेगा, सर मुझे ये समझ में नहीं आया, सर इसका आंसर ये भी तो हो सकता है, इंक्वायरी मेथड होगा। आपका डिस्कशन होगा जहां पर बच्चा आपस में चर्चा करेंगे। डिस्कवरी मेथड होगा सबसे महत्वपूर्ण आपका, जहां पर बच्चा खोजबीन करके कुछ अपने तथ्यों को लाएगा, चीजों को यहां पर समझेगा, एक्टिव रहेगा। इन मेथड्स की बात आपके करी हुई है एनईपी 2020 ने, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने इन मेथड की बात करी हुई है, क्योंकि ये क्या होते हैं, ये होते हैं आपके चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होते हैं, जहां पर बच्चा एक्टिव होकर ज्ञान का निर्माण करता रहता है, ठीक है। लेकिन इसने टीचर सेंटर्ड पूछा था नेगेटिव, तो नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव ही यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। वेरी गुड भाई आपका। चलिए अगले के ऊपर बात कर लेते हैं। अगला मेथड कौन सा दिया हुआ है? देखो ये मेथड आ गया जो मैंने कहा था, आगे आपके सामने क्वेश्चन आने वाला है, उस क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा। ये आ गया आपके सामने संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण। किसकी बात हो रही है यहां पर? आपके कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग की यहां पर बात हो रही है। इसको एक ऐसी विधि, एक ऐसे मेथड के रूप में जाना जा सकता है जिसमें जो टीचर है वो टीचर क्या काम करता है, संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण विधि, ठीक है। यहां पर क्या होता है, जो कम्युनिकेट होता है वो एक एनवायरमेंट जो उसका रहता है वो एक प्राकृतिक रूप से होता है, एक नेचुरल रूप से बच्चा यहां पर भाषा सीखता है। कोई यहां पर किसी पैटर्न को नहीं सीखता, एक किसी प्रतिरूप को नहीं सीखता है, किसी ग्रामर को नहीं सीखता है, किसी रूल की तरफ यहां पर नहीं सीखता। प्राकृतिक रूप से बच्चा यहां पर कम्युनिकेट करता है। जैसे हम लोग आपस में जो डेली, जो हमारी वास्तविक डेली जिंदगी है, आपस में हम लोग कम्युनिकेट करते हैं यहाँ पर, ठीक है। और क्या हाल है तेरे? मेरे बढ़िया, तू बता अपने। <laughs> तो ये आपका संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण पद्धति है। तो इसको किसके रूप में जाना जाता है एक टीचर के लिए, वो यहां पर आपको बताना है, ठीक है। पहले के साथ आप लोग जा रहे हो सभी के सभी, पहला देख लेते हैं।
जीवन की उन वास्तविक स्थितियों जिनमें संप्रेषण यानी जो कम्युनिकेशन होता है किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है। ये तो मैंने अभी समझाई थी, तभी पहले के साथ जा रहे हो। क्या होता है, जो हमारी डेली एक्टिविटीज होती है, डेली की जो लाइफ होती है, उसमें जो कम्युनिकेट किया जाता है तो उसका यूज करता है यहाँ पर टीचर। क्या काम करता है, उसका यूज करता है। सो आंसर आपका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। ये जो आपकी संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण विधि होती है, ये चाइल्ड सेंटर्ड होती है या टीचर सेंटर्ड होती है? ये होती है आपकी चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है। क्या होता है, ये आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है आपके सामने, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर आपके सामने ये हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते अब आपकी अगली विधियों के बारे में बात कर लेते हैं भाई। अगली विधि आपके सामने आ गई संश्लेषित विधि, यानी यहां पर बात हो रही है आपके सिंथेटिक मेथड की बात हो रही है। कौन से सिंथेटिक मेथड? इससे पहले जो मैंने आपको बताई थी ये रही आपके सामने, जो मैंने आपके सामने शेयर करी, ठीक है। ये रही आपकी, कहा गई, अरे कहा गई संश्लेषण, कहा भाग गई, पकड़ के लाओ इसे। ये रही आपके सामने संश्लेषण विधि और उसके सामने आपकी विश्लेषण विधि, ठीक है, एनालिसिस और आपका सिंथेसिस। इसके बारे में मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया था जब मैंने आपको समस्या समाधान के बारे में बताया था। विश्लेषण एनालिसिस में समस्या को टुकड़ों में तोड़ते हैं, ठीक है, और संश्लेषण में सभी कंसेप्ट को, तथ्यों को हम जोड़ लेते हैं। ये दो मेथड आपको बताए थे। अब देखें यहां पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा है, तो क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछा है कि जो आपका संश्लेषित विधि है, जो आपका सिंथेटिक मेथड है, जिसमें आप लोग यहां पर जोड़ रहे हो सभी कंसेप्ट को बच्चों को सिखाने के लिए, तो उसमें हम अग्रसर होते हैं, प्रोसीड प्रो, प्रोसीड करते हैं, किसकी तरफ करते हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर करते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, नोन टू अननोन की ओर करते हैं। तो पहला ही बिल्कुल ठीक जा रहा है। अज्ञात से ज्ञात की ओर किसमें करा जाता है, आपका विश्लेषण के अंदर किया जाता है। किसके अंदर किया जाता है, विश्लेषण, यानी कि आपका एनालिसिस के अंदर आपका किया जाता है। तो यहां पर यार पहला ही आंसर आपका सही हो जाएगा, ए ए यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, सही यहां पर आपका हो जाएगा। बिल्कुल ठीक आप लोग दे रहे हो। एक बच्चे ने यहां पर लिखा भी हुआ है चाइल्ड सेंटर्ड मेथड, क्या नाम था इनका बच्चे का, ऊपर चला गया भाई आपका, ठीक है, या चांदनी निषाद ने लिखा हुआ है। बहुत बढ़िया भाई आपका। देखो डिटेल में, डीप में पढ़ो, ठीक है, डिटेल में इसकी नॉलेज लो, खाली ये नहीं कि ये मेथड ये है तो इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर देख लिया, अनुकरण विधि यानी कि इमिटेशन मेथड। अनुकरण का मतलब क्या होता है, कॉपी करना। क्या मतलब होता है अनुकरण का मतलब क्या होता है, कॉपी करना। जैसे बच्चा जो अपनी मदर टंग को सीखता है, कैसे सीखता है, कॉपी करके सीखता है। जो भाषा उसके घर में बोली जाती है उसी का कॉपी करके सीख जाता है। मान लीजिए जैसा आपने देखा होगा, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, मान लीजिए आप लोग मेरे पढ़ाने के मेथड को कॉपी करते हो और इसी तरीके से पढ़ाते हो, इसी तरीके से रूल बताते हो, तो आप लोग अनुकरण विधि के माध्यम से मेरे मेथड को आपने जान लिया, ठीक है। यानी वो विधि जिसमें कॉपी करके बच्चों को सिखाया जाता है या बच्चे यहाँ पर सीखते हैं। तो इसका प्रयोग करने से संबंधित आपका कौन सा क्रम, कौन सा सीक्वेंस आपका सही होता है, वो आपको बताना है। अगर आपको मेरे मेथड का अनुकरण करना है तो कौन सा मेथड यूज करोगे? सबसे पहले आपको परसेप्शन बनाना हुआ कि सर किस प्रकार से पढ़ा रहे हैं, सर किस प्रकार से चल रहे हैं, सर हमें गधा गधा भी बोलते हैं, क्या मैं भी बोल दूंगा? बेटा तुम्हारी खाल उतार देगा कोई अगर तुमने इतने हजारों लाखों बच्चों को अगर गधा बोल दिया ना, तो, तो मेरी खुशकिस्मती है, मुझे कोई कुछ नहीं बोलता, चाहे मैं आपको कुछ भी बोलूं, ठीक है। ये चीज तब होती है जब बच्चों का भरोसा जम जाता है, जब बच्चों को पता लग जाता है कि भाई मेरा टीचर मेरे फायदे के लिए, मेरे मजाक के लिए बोलता है और मेरा वो अच्छा चाहता है। वरना शुरुआत में जाके गधा बोलोगे तुम्हारी काट देगा तुम्हारी, ऑनलाइन बच्चा जो है, ठीक है, या छोटा बच्चा भी होगा, तो सबसे पहले बच्चा जो होता है वो टीचर का परसेप्शन बनाता है, ठीक है। परसेप्शन बनाने के बाद फिर उसका अनुकरण यानी कि कॉपी करना शुरू कर देता है, फिर उस पर फीडबैक लेता है या टीचर उसको फीडबैक देता है, और उसके बाद फिर बच्चा उसको ड्रिल करना शुरू कर देता है, ड्रिल एंड प्रैक्टिस करना यहाँ पर बच्चा शुरू कर देता है, यानी रटना उसको शुरू कर देता है लास्ट में, और फिर उसको उस विधि के माध्यम से किसी भी चीज को यहाँ पर सीख जाता है। तो इस प्रकार से आपका अनुकरण विधि का जो आपका पैटर्न होता है, इस प्रकार से यहाँ पर पैटर्न आपके सामने चलता है, ठीक है। समझ गए आप लोग यहाँ पर? <laughs> ठीक है भाई, अगले के ऊपर नजर डालते हैं, देखते हैं अगली विधि आपके सामने कौन सी आ रही है। ये आ गई आपके सामने अगली विधि। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि जो रमा है वो अपने स्टूडेंट्स को बीजों के अंकुरण और पाठ के शिक्षण की योजना और बनाती है, प्लानिंग बनाती है, ठीक है। वह विभिन्न बीजों को छूकर अपने बच्चों को उन्हें महसूस कराती है, ठीक है। तब वह बीजों को पहचानने एवं उनका नाम बताने को कहती है। वह शिक्षण की किस विधि, किस मेथड का यूज कर रही है। बीज दिखाए, बीज को पकड़ के दिखाया और फिर बच्चों से पूछा कि बेटा कौन से बीज का यहाँ पर यूज है, तो किस मेथड का यूज कर रही है, क्या समस्या समाधान विधि यूज हो रही है, क्या यहाँ पर आपके सहयोगात्मक अधिगम यानी कि आपके कोऑपरेशन लर्निंग की बात हो रही है, प्रदर्शन विधि यानी कि डेमोन्स्ट्रेशन मेथड की बात हो रही है, या फिर आपके लेक्चर मेथड की बात हो रही है। बताओ सही आंसर इसके अंदर आपका क्या आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ठीक है भाई, आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग जा रहे हो third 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 demonstration method, बिल्कुल ठीक बात है, प्रदर्शन विधि यहाँ पर आंसर आपका सही हो जाएगा। वो उनको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा रही है, प्रदर्शन करके दिखा रही है कि बेटा देखो बीज है, मेरे हाथ में बीज नहीं है, वैसी गैस कर लो, ठीक है, ये मेरे हाथ में बीज है, लो इनको पकड़ो, छुओ इनको और बताओ कौन सा बीज है, ठीक है। तो इस प्रकार से उनको क्या कर रही है, डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा रही है, ठीक है, यानी कि प्रदर्शन विधि के माध्यम से यहाँ पर करा रही है। तो आंसर आपका यहाँ पर थर्ड से हो जाएगा, बाकी मेथड आपके नहीं होंगे, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके अगले मेथड की ओर। अगला मेथड ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, देखिए क्या कहता है अगला मेथड। अगला मेथड आपके सामने है कि क्लास फर्स्ट के बच्चों को गिनती और अंकों की अवधारणाओं के शिक्षण हेतु, यहां पर किस, क्या सिखानी है बच्चों को, काउंटिंग और यहां पर नंबर का जो कंसेप्ट होता है उसके कंसेप्ट को सिखाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खेल विधि। अब देखो कौन सा मेथड आ गया, यहां पर आ गया आपके सामने प्लेवे मेथड, मैंने तो इसको पूरा ही ले लिया। यहां पर आपके सामने आ गया प्लेवे मेथड, जहां पर बच्चों को काउंटिंग और नंबर का कंसेप्ट बताना है। तो इसका कौन सा एक एग्जाम्पल होगा वो आपको बताना है। देखो यहां पर बात हो रही है आपके सामने खेल विधि की, ठीक है, आंसर बाद में देना, यहां नजर डालो पहले। यहां पर बात हो रही है किसके, यहां पर बात हो रही है आपके खेल विधि की बात हो रही है, ठीक है, खेल विधि की। और छोटा बच्चा इसके माध्यम से बहुत बढ़िया तरीके से सीखता है, ठीक है। खेल विधि कैसी विधि होती है, खेल विधि होती है आपकी चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होती है। कैसी विधि होती है, ये होती है आपकी चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होती है। आपने देखा होगा आज की डेट के अंदर बच्चों को खेल कूद के माध्यम से ज्यादा सीखने के लिए प्रेरित किया जाता है, जहां पर बच्चा खुद करके सीखता है, एक्टिविटीज के माध्यम से जहां पर बच्चा सीखता है। तो खेल विधि के अंदर क्या होता है, बच्चा खेल खेल में चीजें सीख जाता है। मान लीजिए बच्चा स्कूल के अंदर खेल खेल रहा है कोई, मान लीजिए फॉर एग्जांपल बच्चा स्कूल के अंदर कोई खेल खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है, क्या खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है। अब क्रिकेट के अंदर दो दो टीमें यहाँ पर हो गई, ठीक है, क्रिकेट के अंदर दो दो टीमें यहाँ पर हो गई, एक टीम ये हो गई और दूसरी टीम यहाँ पर हो गई, ठीक है, एक टीम ये हो गई और दूसरी टीम यहाँ पर हो गई। अब जो इन टीम के अलग अलग प्लेयर है, ठीक है, ये इस टीम के जो अलग अलग दोनों के दोनों प्लेयर है, अब आप लोग क्या देखोगे, इस टीम के जो प्लेयर है या इस टीम के जो प्लेयर है, इनके दोनों के बीच में क्या देखने को मिलता है, इनके बीच में देखने को मिलती है सहयोग की भावना। किसकी भावना, यहाँ पर सहयोग की भावना देखने को मिलती है, ठीक है। देखो यहाँ पर चाहे आपस में इनमें से कोई दो बच्चे आपस में बात ना करते हो, चाहे उनकी लड़ाई भी हो, लेकिन उनको पता है एक साथ में रहेंगे तभी दूसरी टीम को हराएंगे, तो आपस में एक दूसरे का कोऑपरेट करते हैं, ठीक है, आपस में एक दूसरे का कोऑपरेट करते हैं, बताते हैं कि भाई ऐसे खेल ऐसे कर तभी हम लोग यहाँ पर जीत पाएंगे। तो यहाँ पर सहयोग की भावना देखने को मिलती है। और अगर बच्चा आपस में सहयोग की भावना यहाँ पर बनती है तो उनके बीच में नैतिकता यानी मोरेलिटी भी आती है कि भाई हमें अपनी टीम के मेंबर की मदद करनी है, हमें अपने टीम के मेंबर को जिताना है, ठीक है, और दूसरी टीम वालों को हमें हराना है, लेकिन जेन्युइन तरीके से हराना है। यहाँ पर एक क्वेश्चन इसी से संबंधित इस बार आपका जो सीटेट ऑनलाइन वाला हुआ था उसमें पूछा गया था। यहाँ पर बच्चा सेल्फ डिसिप्लिन के अंदर रहता है, किसके अंदर रहता है, यहाँ पर बच्चा रहता है सेल्फ डिसिप्लिन के अंदर, यहाँ पर बच्चा रहता है। देखो यार एक बात बताओ, आप छोटा बच्चा है, आपके घर में छोटे बच्चे हो, डिसिप्लिन में रख के दिखा दो, नानी याद आ जाएगी अगर आपने उसको डिसिप्लिन के अंदर रख दिया। स्कूल के अंदर आप लोग वैसे भी नहीं रख सकते, वहां भी परेशान करेगा बच्चा, आपके ऊपर कार्यवाही कार्यवाही हो जाएगी। लेकिन अगर बच्चा खेल विधि के माध्यम से सीख रहा है, खेल कूद करके सीख रहा है, तो यहाँ पर बच्चा खुद डिसिप्लिन के अंदर रहेगा। क्यों? अगर डिसिप्लिन के अंदर नहीं रहेगा तो उसकी टीम यहाँ पर हार जाएगी और बच्चा चाहता नहीं है मैं इसको यहाँ पर हार जाऊं, तो यहाँ पर बच्चा सेल्फ डिसिप्लिन के अंदर रहता है। तो आप लोग समझ गए खेल विधि के बारे में, प्लेवे मेथड के बारे में। तो चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है और एक प्रकार से बच्चे का सामाजिक विकास भी यहाँ पर करता है। आपस में जब बच्चे खेलते हैं बच्चे का शारीरिक विकास भी करता है, मानसिक विकास भी बच्चा करता है, संवेगात्मक विकास भी यहाँ पर करता है, ठीक है। तो सभी प्रकार के जो आपके विकास आपको देखने को मिलते हैं वो इस मेथड के अंदर भी आपको देखने को मिल जाते हैं, तभी तो आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड है। अब जो क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, यहाँ पर जो खेल विधि पूछी है उसमें यहाँ पर हमको उसको काउंटिंग और नंबर का कंसेप्ट सिखाना है। तो काउंटिंग और नंबर का कंसेप्ट सिखाना है तो कौन सा आपका तरीका यहां पर सही हो जाएगा। जैसे मैंने वहां पर क्रिकेट ले लिया था, तो अगर यहां पर आपको उसको नंबर और काउंटिंग सिखानी है तो कौन सा तरीका सही रहेगा। जो टीचर है उसको बच्चों को खेल के मैदान में लेकर जाए और उन्हें गिनती का पाठ करवाए, तो ये तो रोट लर्निंग को बढ़ावा देगा, ये तो हमको नहीं करवाना। बच्चों को कुछ भी खेलने की अनुमति दे क्योंकि यह अंकों के ज्ञान और गणन कौशल को बढ़ावा दे सकता है। जब तक टीचर उसमें अपना फैसिलिटेट की भूमिका नहीं निभाएगा तब तक बात कैसे बनेगी। जो टीचर होता है वो मूर्त वस्तु है, यानी जो कंक्रीट चीज होती है, जैसे कि पत्थर के टुकड़े ले लिए या पत्थर के ऐसे ऐसे छोटे छोटे टुकड़े ले लिए, टोकन ले लिया, मोती ले लिया आदि का उपयोग करें और बच्चों को निर्देशानुसार इन वस्तुओं से खेलने की अनुमति दे। देखो यहाँ पर कंक्रीट चीज आ गई, अब कंक्रीट के माध्यम से बच्चा यहाँ पर खेलेगा। देखो जो मैंने देखा है गांव देहात के अंदर ज्यादातर इस गेम को खेला जाता है। एक ऐसा गेम आता है जैसे पत्थर के टुकड़े ले लिए, एक दिन मैं देख रहा था स्कूल के अंदर खेल रहे थे एक बच्चे, ठीक है, मैं वहां पर चला गया, मैंने कहा मैं भी खेलूंगा, तो सारे बच्चे मुझसे इतनी जल्दी कनेक्ट हुए, और बच्चा बहुत जल्दी कनेक्ट होता है, उसको फीलिंग आ जाती है सामने वाला मेरा भला चाहता है। तो ऐसे कंकड़ थी, ठीक है, कंकड़, तो कंकड़ को यूं उठाओ और इधर से उठा लो, क्या बोलते हैं इस वाले गेम को यार, मैं भूल गया इसका नाम क्या बोलते हैं। तो बहुत सारे कंकड़ रहते हैं, यूं उठाओ उठाओ और फिर पकड़ लो उसको। <laughs> अगर किसको इस वाले गेम का नाम पता हो तो जल्दी बताइए। तो ये आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। इनके माध्यम से भी हम बच्चों को काउंटिंग सिखा सकते हैं, ठीक है, जैसे मैंने आपको ये वाला बताया कौन सा गेम ही होता है, ठीक है, बताओ जल्दी यार इसका नाम क्या होता है, मैं इसका नाम भूल गया। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन कि क्लास में मातृभाषा यानी मदर टंग की मदद से द्वितीय भाषा यानी कि जो सेकंड लैंग्वेज होती है उसका शिक्षण किस विधि की चारित्रिक विशेषता होती है। यानी मदर टंग की हेल्प से अगर आप किसी दूसरी भाषा को सीख रहे हो तो ये आपकी किस विधि के बारे में यहां पर बात कर रहा है। क्या यहां पर आपके डायरेक्ट मेथड की बात हो रही है, प्रत्यक्ष विधि की बात हो रही है, क्या यहां पर आपके द्विभाषिक की बात हो रही है, बाइलिंगुअल की बात हो रही है, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की बात हो रही है, क्लास समावेशित अधिगम तो आपका वैसे भी होने से रहा। अपनी मदर टंग से दूसरी भाषा को अगर सीख रहा है तो बच्चा यहाँ पर बाइलिंगुअल जा रहा है, यानी अनेक भाषा सीख रहा है, बाइलिंगुअलिज्म की बात हो रही है, बहुभाषिकतावाद की बात हो रही है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका द्विभाषिक हो जाएगा, तो सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, इसमें तो आपका कुछ भी नहीं था, ठीक है। अगले को ऊपर हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ भाई, आ, गोटी क्या नाम है, गोटी, अत्था गोटी, गाना गोटी, अलग अलग नाम बता रहे हो, अत्था गोटी, गाना गोटी, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, गोटी तो पता है मुझे, ठीक है <laughs> लेकिन एग्जैक्ट नहीं पता, ठीक है। ज्यादातर इसको लड़कियां खेलती है स्कूल के अंदर, लड़के नहीं खेलते, लड़कियां खोलती है, ठीक है। बहुत सारे पत्थर से ले लेंगे फिर उसको यूं इस तरीके से करेंगे, ठीक है। लड़के अपने वही खेलते रहते हैं कोई आपस में। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि जो सुधा है वो अपनी क्लास में पाठ्य सामग्री में आई जो ग्रामर होती है यानी कि जो व्याकरण होती है और जो शब्द संपदा होती है यानी जो शब्दों का जो भंडार होता है, शब्द संपदा यानी कि जो शब्दों का आपके सामने भंडार देखने को मिलता है, उसकी व्याख्या करने के लिए विद्यार्थियों के घर की भाषा को, विद्यार्थियों के घर की भाषा कौन सी होती है, विद्यार्थियों के घर की भाषा होती है उनकी जो मातृभाषा होती है या मुख्य भाषा का प्रयोग करती है और बाद में वह उनका अनुवाद यानी कि उनका ट्रांसलेशन करने में मदद करती है। तो सुधा अपने विद्यार्थियों को अंग्रेजी सीखने में किस विधि का अनुसरण कर रही है वो आपको बताना है। संरचनात्मक विधि है, स्ट्रक्चरल मेथड है, संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण विधि है आपकी, व्याकरण अनुवाद विधि है, प्रत्यक्ष विधि है। बताइए सही आंसर इसके अंदर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो। चपेटा, चपेटा तो पहली बार सुना है मैंने, गिना गोटी बता रहे हो, ठीक है, पता नहीं भाई, अलग अलग जैसे अलग अलग जगह है तो अलग अलग नाम शायद इसके होंगे, ठीक है। किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, आप लोग यहाँ पर जा रहे हो थर्ड, बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ पर बात हो रही है आपके ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है आपके ग्रा ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की यहां पर बात हो रही है। देखो यहां पर जो सुधा है, सुधा क्या काम कर रही है? यहां पर जो सुधा है वो अपने व्याकरण और शब्द भंडार की व्याख्या करने के लिए उनके घर की भाषा का यूज करती है। मैंने आपको बताया था ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के अंदर टीचर क्या करता है, ट्रांसलेट करता है। मान लीजिए उसको दूसरी भाषा सीखनी है तो जैसे मैंने बताया दूसरी भाषा इंग्लिश सीखनी है तो उसके कुछ वर्ड को, Sachin is a tremendous player बताया था ना मैंने अभी आपको शुरुआत में, तो उसको ट्रांसलेशन करती है। सेकंड आंसर आपका, ओ सॉरी थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? थर्ड, थर्ड के साथ जा रहे हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखते हैं इसके अंदर कौन कौन से मेथड दिए हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, अपने विद्यार्थियों में अग्रिम श्रेणी के समस्या समाधान कौशलों के विकास हेतु, यहां पर उनके डेवलपमेंट की बात करी जा रही है, टीचर को उन्हें डैश के इस्तेमाल हेतु एनकरेज यानी कि प्रोत्साहित उसको करना चाहिए। बताओ किसको करना चाहिए? क्या रिस्पॉन्स सेट को करना चाहिए, हिट एंड ट्रायल मेथड को करना चाहिए, एनालॉजिकल थिंकिंग को करना चाहिए या रोट मेमोराइजेशन को करना चाहिए? बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर जो बताएगा वो समझ लो सारे बच्चे बहुत ब्रिलियंट होंगे, ठीक है। देखता हूं इसका आंसर कौन कौन यहां पर बताएगा, ठीक है। भाई नोट्स आपको मेरे आ, SACHIN ACADEMY official APPLICATION के ऊपर मिलती है। मान लीजिए आपको उससे वेबसाइट से नोट्स डाउनलोड करते बाई चांस आपको नहीं होते तो एक व्हाट्सअप नंबर दिया रहता है, उस पर मैसेज करके आप लोग ले लिया करिए, ठीक है। किसके साथ जा रहे हो आप लोग? थर्ड के साथ जा रहे हो, सेकंड के भी साथ जा रहे हो, ठीक है। बहुत बढ़िया आप लोग जा रहे हो, इसका मतलब आपकी तैयारी बहुत जबरदस्त हो गई है, ठीक है। जो बच्चा इसका आंसर सही दे रहे हैं वो बिल्कुल तैयारी उनके यहाँ पर सही हो रखी है, ठीक है। थर्ड के साथ भी जा रहे हो, कुछ बच्चे सेकंड के साथ भी जा रहे हो। अरे गधो, hit and trial method and analogical thinking, जो आपकी समस्या समाधान के ऊपर मैंने बात करी, किसकी समस्या समाधान की जो स्किल होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो स्किल होती है, उसको बढ़ावा देने के अंदर कौन करेगी? अभी तो मैंने बताया कौन करेगी, मुझे पता था तुम लोग फंसोगे, ठीक है। बस रट्टू तोते की तरह आपस में लगे रहते हो। कहा गई भाई आपकी समस्या समाधान, आजा भाई समस्या समाधान, कहा गई समस्या समाधान, ये रही, ये रही, अरे कहा है यार, ये रही <laughs> इसके अंदर ही भूल गए। देखो एनालॉजिकल थिंकिंग क्या होती है? एनालॉजिकल थिंकिंग समस्या समाधान में हेल्प करती है। क्या काम करती है? समस्या समाधान में हेल्प करती है। और यहाँ पर आपके फंक्शनल फिक्सनेस और जो आपका रिस्पॉन्स सेट दिया होता है, ये क्या काम करती है? कमी करती है। और एनालॉजिकल थिंकिंग बढ़ावा देती है। अब गधो एक बात तो देखो, यहाँ पर, यहाँ पर आपके सामने रिस्पॉन्स सेट तो इसमें कमी करेगी, तो ये तो आपका वैसे गलत हो गया, अभी मैंने आपको बताया। उसके अलावा एनालॉजिकल थिंकिंग ये इसको बढ़ावा देगी, तो ये आपका सही हो गया। लेकिन रोट मेमोराइजेशन याद करने तो ये तो आपका वैसे भी नेगेटिव है, ये गलत हो गया। हिट एंड ट्रायल मेथड, इसको भी तो समझो, ये भी तो सही हो जाएगा। हिट एंड ट्रायल मेथड जहां पर क्या होता है, जहां पर समस्या का मान लीजिए हमें समाधान करना है, तो तब तक उसके उपाय ढूंढते जाते हैं, जब तक कोशिश करते जाते हैं, ट्राई करते जाते हैं, जब तक उसका समाधान नहीं मिल पाता। तो भाई ये भी तो आपका पॉजिटिव है, तो गधे प्रसाद ये आपके दोनों ठीक हो गए ना, बी एंड थर्ड। तो दोनों आंसर ठीक हो गए यहाँ पर। यहाँ पर सीबीएसई वालों ने इसको जरूर आ, मतलब इस पर बोनस नंबर दिया होगा, दोनों इसको दिए होंगे। तो हिट एंड ट्रायल मेथड भी ठीक होता है, जो आप लोगों ने ईएल थॉर्नडाइक का ट्रायल एंड एरर थ्योरी पढ़ी होगी, ठीक है, मैं पढ़ा दूंगा, नहीं पढ़ी होगी तो। तो यहाँ पर दोनों ठीक हो गई, सेकंड भी और थर्ड भी, दोनों आंसर यहाँ पर आपके ठीक हो गए। वैसे ही तुक्के लगाते जा रहे हो, ठीक है। समझा करो क्वेश्चन को कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसके बारे में कह रहा है, बस लगे पड़े हो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा जो आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है। हो गए ना सारे के सारों की लुटिया डूब गई ना इसके साथ में। <laughs> अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, देखो एग्जामिनर भी गलती कर देता है, ठीक है, ये जरूरी नहीं है सीबीएसई वाला सारी चीजें ठीक दे रहा है। अगर आपको अपनी कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर, ठीक है, तो आप लोग सही आंसर दे पाओगे, बस लगे रहते हो आंसर करने में। यह किस आधार पर, अगर आज की वीडियो में भी अगर किसी ने बता देना पूरे में से पूरा आ गए, ठीक है, तो बस समझ लेना बाद में मेरे मुंह से उसके लिए अच्छे अच्छे शब्द निकलेंगे। यह किस आधार पर कहा जाता है कि टीचर को जहां तक संभव हो चुप रहना चाहिए। क्या कह रहा है भाई, टीचर को चुप रहना चाहिए, ठीक है, और शिक्षार्थियों को जहां तक हो सके भाषा प्रयोग यानी कि बोलने के अधिक से अधिक अवसर उसको यानी अपॉर्चुनिटी उसको देनी चाहिए। बताओ भाई किसकी बात कर रहा है, मैं तो चुप हो जाता हूं, अब मैं चुप हो गया, बताओ आंसर बताओ, ठीक है। अब तुम तो वैसे भी चुप हो, कैसे बोलोगे, लिख कर बोलोगे यहाँ पर, ठीक है, तो कैसे बोलोगे, लिख कर बोलोगे, तो बोलो लिख कर। अब मैं चुप हूं यहाँ पर, तो कौन से मेथड का यूज कर रहा हूं, मैं तो चुप हो गया ना, मैं तो मौन हो गया। अब आप लोग लगे पड़े हो, इसका आंसर दे रहे हो, आपस में बात कर रहे हो, और बहन तूने क्या दे दिया, तू भी फंस गई क्या पिछले क्वेश्चन में, हाँ बहन मैं भी फंस गई, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा क्या यूज हो रहा है, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स नहीं होगा, परामर्श कोर्स नहीं होगा, मौन विधि का यहाँ पर यूज हो रहा है। कौन सी विधि का, मौन विधि का यूज हो रहा है। ये ये मेथड मैंने ऊपर आपको बता दी थी, ठीक है। आंसर यहां पर आपका थर्ड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स से दिया हुआ है, इस क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं। ये भी बड़ा महत्वपूर्ण मेथड यहां पर आपको देखने को मिलता है, देखिए नजर डालते हैं। क्वेश्चन यहां पर आपके सामने दिया हुआ है कि एक बच्चा है वो गुणन पर यानी मल्टीप्लीकेशन पर समस्या को निम्नलिखित रूप से हल करता है। यानी यहां पर मल्टीप्लाई करनी थी तो इसने देखो मल्टीप्लाई कैसे करी है, पांच दिया पंद्रह का लिख दिया पांच, तीन दूनी छह का लिख दिया छह और एक हासिल का लिख दिया सात, तो सही कर दी इसने मल्टीप्लाई। बताओ किस, हाथ खड़े करो कमेंट में बताओ किस किसने ये मल्टीप्लाई सही लगी है। तो यहाँ पर बच्चे ने मल्टीप्लाई कर दी, ये सही करी है गलत करी है, पहले तो मुझे बताओ ये सही करी है गलत करी है। अब यहाँ पर विद्यार्थी जो द्वारा जो यहाँ पर गलती हुई है, त्रुटि हुई है, उसका अतिप्रायिक कारण क्या हो सकता है, बच्चे ने क्या मेथड यहाँ पर यूज कर दिया, वो आप लोग मुझे यहाँ पर बताइए जल्दी से क्या हो सकता है, ठीक है। बिल्कुल सही यहाँ पर क्या नाम तो पढ़ लो इसका, बिल्कुल सही वाले का क्या करा है, दिल हुसैन। अरे दिल हुसैन कहां पर इसे बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। दिल हुसैन कहां है तेरा दिल जो है, ठीक है, सही सा आंसर दो। गतो ये तो देखो इसने यहाँ पर क्या काम कर दिया, जिस प्रकार से यहाँ पर एडिशन होते हैं उस एडिशन की फॉर्म में यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया। थर्टी फाइव की ट्वेंटी थ्री से अगर आप लोग मल्टीप्लाई करोगे क्या सेवेंटी फाइव आएगा? नहीं आएगा सेवेंटी फाइव आपका। बच्चे ने जो जिस प्रकार से बच्चा जोड़ करता है उसमें बच्चे ने मल्टीप्लाई यहां पर कर दिया, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, बच्चा दस तक के पहाड़ों को पुनः स्मरण करने में असमर्थ है, ठीक है। ये तो कोई बात नहीं हो रही, टेबल की बात नहीं हो पा रही।
विद्यार्थी ने योग की कलन विधि, देखो ये मेथड बड़ा महत्वपूर्ण मेथड है आपके सामने, जो एल्गोरिथम मेथड होता है। कौन सा मेथड होता है? एल्गोरिथम मेथड होता है, यानी कि आपका जो कलन विधि होता है। इसलिए मैंने कहा जो कलन विधि होती है बच्चे की क्रिएटिविटी को खत्म करती है। अब मान लीजिए जैसे बच्चे ने यहाँ पर ये इसका बता दिया, ठीक है, अभी एक बच्चे ने कहा कि सर दिल हुसैन <laughs> उसने दिल हुसैन ने बताया सर ये ठीक है, तो भाई आप लोग बच्चे थोड़ी हो, आप लोग तो बड़े हो गए हो। अगर ये छोटा बच्चा इसको कहता है तो मैं इसको मान लूंगा कि ठीक है बेटा तुमने ठीक बताया, ठीक है, लेकिन इसमें थोड़ा सा सुधार करने की जरूरत है, इसको ऐसे मल्टीप्लाई नहीं करते, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं। तो हमने बच्चों को इस प्रकार से फिर उसको सुधारा। लेकिन टीचर क्या काम करता है, अरे नहीं ये तेरा गलत है, इसके ऊपर कांटा मारेगा, कांटा मारने के बाद दो थप्पड़ मारेगा और इसको ऐसे सोल्व करते हैं। तो यहां पर बच्चे की क्रिएटिविटी तो खत्म हो गई ना, जो बच्चा अपने आप से करने की यहां पर कोशिश कर रहा है। तो ये आपका एल्गोरिथम मेथड यानी कि आपकी जो कलन विधि होती है, जिसमें जो बच्चा होता है एक ही तरीके से किसी समस्या का समाधान यहां पर कर रहा होता है। तो यहां पर स्टूडेंट ने जो योग की जो कलन विधि थी, एडिशन की जो कलन विधि थी, उसके गुण, उसको जो है गुणन में अति विस्तारित कर दिया। सो सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, बी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। गलत है, अब बता रहे हो गलत है, ठीक है, जब उसको दिल हुसैन को पड़ गई अब गलत बता रहे हो, ठीक है, आपस में गद्दार हो तुम लोग सारे के सारे, अपने साथी को छोड़ दिया। <laughs> अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सी विधियां पर्यावरण अध्ययन यानी कि आपके एनवायरनमेंट की बात करी जा रही है, आपके पास ईवीएस हो, सोशल साइंस हो, साइंस हो, उसके अंदर भी इन्हीं में से कोई ना कोई विधि आपको टकरा जाती है, ठीक है। तो ईवीएस के संपादन में प्रभावी हो सकती है। चोक एंड टोक मेथड होती है, चोक एंड टोक मेथड आपकी टीचर सेंटर्ड मेथड होती है, ठीक है, चोक एंड टोक <laughs> समझ गए। लेक्चर मेथड ये भी इसी की बहन है, ये भी आपका टीचर मेथड होती है। Role play child centred method होती है। स्टोरी टेलिंग जो आपका रहता है ये भी चाइल्ड सेंटर्ड रहती है। ये तो बड़ा सिंपल सा था, सी डी आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो पहले आप लोगों ने देखा ना टीचर लेक्चर देता रहता था, चोक लिया और करना शुरू कर दिया, धड़ाधड़ धड़ाधड़ बोलता चला गया। तो आंसर यहां पर आपका सी डी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। एक और क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपको क्या कहता है, नजर डालते हैं कि ईवीएस के शिक्षण अधिगम में प्रायोजन प्रक्रम लाभकारी है, क्योंकि अब ध्यान से पढ़ना, एक और बड़ा महत्वपूर्ण मेथड रह गया था प्रोजेक्ट मेथड। जो आपका प्रोजेक्ट मेथड होता है ये भी आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है। कैसा मेथड होता है? प्रोजेक्ट मेथड भी चाइल्ड सेंटर्ड मेथड आपका यूज होता है, जहां पर बच्चा समस्या का समाधान कर रहा है, डेली लाइफ से कनेक्ट करके टुकड़ों में तोड़कर यहां पर समस्या का समाधान करता है, ठीक है। तो यहां पर पूछा है कि ईवीएस के शिक्षण में प्रोजेक्ट मेथड लाभकारी है, क्यों लाभकारी है? प्रोजेक्ट मेथड आपका ईवीएस हो चाहे आपके बाकी के जो सब्जेक्ट हो उन सभी में लाभकारी होता है, तभी तो आपका चाइल्ड सेंटर्ड आपका माना जाता है। तो बताइए अब इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप जाओगे? यह टीचर को मार्गदर्शक और सुगमकर्ता बनाता है, ठीक है, इसको डाल देते हैं थोड़ा ओल्ड में। इसे विविध संसाधनों की आवश्यकता होती है, विविध संसाधनों की आवश्यकता नहीं होती। बच्चे प्रोजेक्ट के करने प्रोजेक्ट के करने वाले भाग और क्रिया के भाग से अभिभूत हो जाते, नहीं हो जाते। यह कार्यानुभव एवं अभिसारी चिंतन के अवसरों पर प्रदान करता है। यहां पर अभिसारी की जगह अपसारी हो जा हो जाता तो यह आपका ठीक हो जाता, ठीक है। लेकिन यह शिक्षक को एक मार्गदर्शक और सुगमकर्ता बनाता है, एक टीचर को मार्गदर्शक और सुगमकर्ता बनाता है, मान सकते हैं, लेकिन ये लास्ट वाला भी आपका ठीक बैठ रहा है।
ठीक है, एक सेकंड रुको यार। अच्छा यार ये रहा डाइवर्जेंट थिंकिंग। यार मैं यही सोचूं कि क्वेश्चन अभी फंसाने वाला था। देखो यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, अभिसारी की जगह इसको अपसारी कर लेना। क्या कर लेना, इसको अपसारी यहाँ पर कर लेना। और देखो जब भी आपको ऐसे कंफ्यूजन हो क्वेश्चन में, इंग्लिश वाला पढ़ लिया करो, जो इंग्लिश वाला रहता है वो आपका ठीक माना जाता है। डाइवर्जेंट थिंकिंग आ गई, जिसमें बच्चा जो समस्या का समाधान करता है एक से ज्यादा करता है, जिसके अंदर आपको क्रिएटिविटी यानी कि रचनात्मकता देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है? क्रिएटिविटी यानी कि रचनात्मकता आपको देखने को मिलती है। सो, यहां पर अपने कार्य के जो अनुभव है, वर्क एक्सपीरियंस है और डाइवर्जेंट थिंकिंग के अवसर प्रदान करता है आपके प्रोजेक्ट मेथड में। इससे भी ज्यादा अप्रोप्रिएट आपका फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर टाइपिंग के अंदर बोर्ड वाले ने गलती कर दी होगी, तो आप लोग इंग्लिश के अंदर नजर मार लिया करना और इंग्लिश वाला आपका सही माना जाता है, ठीक है। इस प्रकार के अगर क्वेश्चन आपके सामने आते हैं, ठीक है। हाँ डीडी अब सही बता रहे हो, ठीक है, वरना पहले के साथ जा रहे थे ज्यादातर। <laughs> अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। ईवीएस के अधिगम में, ईवीएस की लर्निंग में निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा अधिकतम मनोप्रेरक पक्ष का विकास होता है? बताओ किसके द्वारा सबसे ज्यादा है साइकोमोटर डोमेन का यूज होता है? कौन से डोमेन का? साइकोमोटर। मैंने आपको कौन से डोमेन बताए थे? तीन डोमेन। ब्लूम टेक्सोनोमी के अकॉर्डिंग भी अगर मैं बात करूं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने भी इन तीनों डोमेन को बढ़ाने की बात करी है, कॉग्निटिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और आपका साइकोमोटर डोमेन, ठीक है। तो आपके साइकोमोटर डोमेन की बात हो रही है, शारीरिक पक्ष की यहां पर बात हो रही है, ठीक है। अब यहां पर बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? कौन आपके साइकोमोटर डोमेन को सबसे ज्यादा बढ़ावा देगा? क्या डेमोन्स्ट्रेशन मेथड होगा, लेक्चर मेथड होगा, इंटीग्रेटेड मेथड होगा, या फिर आपका पोस्टर मेकिंग मेथड होगा? बताओ सही आंसर क्या होगा। लास्ट क्वेश्चन है इस, इसका आपका विधि होगा। और लगभग जितनी विधियां थी मेरे ख्याल से लगभग क्या सारी विधि मैंने कंप्लीट कर दी, ठीक है। अगर कोई यार एक आधी कोई नजरों से बच गई तो पता नहीं, वरना आपके टीचिंग एग्जाम के अंदर और खासकर आपके सीटेट के एग्जाम में यही सब विद्या पूछी जाती है और सभी सब्जेक्ट के अंदर ये वाली विद्या पूछी जाती है, ठीक है। किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो? आप लोग जा रहे हो थर्ड, थर्ड बिल्कुल ठीक है। यहां पर इंटीग्रेटेड मेथड हो जाएगा। देखो मैंने आपको क्या बताया हुआ है, जो आपके सामने यहाँ पर ईवीएस हो गया या मैथमेटिक्स हो गया, ये जो आपके सामने सब्जेक्ट है ना, इनका नेचर कैसा होता है? इंटीग्रेटेड नेचर होता है, यानी कि एकीकृत प्रकृति के होते हैं। जहां पर ईवीएस के अंदर बच्चों को साइंस पढ़ाई जाती है, सोशल साइंस पढ़ाई जाती है, पेडागोजिकल अप्रोच पढ़ाई जाती है, ईवीएस पढ़ाई जाती है। तो एक सब्जेक्ट के अंदर सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, इसलिए आपका इंटीग्रेटेड नेचर का होता है। अगर यहाँ पर बच्चों के साइकोमोटर डोमेन का यूज करना है ना आपको, तो यहाँ पर इंटीग्रेटेड मेथड का यूज करना है। राइट आंसर आपका थर्ड यहाँ पर सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने आपको ये जितने भी मेथड थे वो आपको बता दिए। क्वेश्चन भले ही बीस हो, लेकिन मेथड आपके बीस से भी मुझे ऐसा लग रहा है ज्यादा ही देखने को मिल जाएंगे और आपके एग्जाम में दो से तीन मेथड जरूर देखने को मिलते हैं और इन्हीं मेथड से आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब ईमानदारी से मुझे अपना स्कोर बता दीजिए कि आपका स्कोर कितना आया हुआ है, ठीक है। वीडियो को आप लोगों ने लाइक तो कर दिया होगा, शेयर कर दिया करो ताकि दूसरे लोगों को भी यहाँ पर मदद मिल जाए। ग्रुप में शेयर कर दिया करो, फेसबुक वगैरह पर कर दिया करो।
चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि रोज आपको ऐसी क्लास मिलते रहे। और कल हम लोग मिलेंगे आठ बजे मिलेंगे, ठीक है। जो नोट्स की पूछ रहा था बच्चा कि सर नोट्स मिल गए खुले नहीं, तो आप लोग नोट्स वगैरह सब चीजें मेरी application Sachin academy official application से ले सकते हो, जो आप लोग प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन, वहां से डाउनलोड करो, वहां से आपको देखने को मिल जाएगा। बताइए अब आप लोगों का कितना स्कोर रहा और क्लास आपको कैसी लगी वो भी आप लोग जरूर बताइए, ठीक है। आई होप आपको जो टीचिंग मेथड है वो आपको सभी को समझ में आ गए होंगे, ठीक है। अब बताइए आप लोग, ठीक है, वेरी गुड भाई। श्रीदेवी केस वर्क के सत्ताईस नंबर है, सुषमा शर्मा के सत्ताईस नंबर कैसे आगे भाई, क्वेश्चन यहाँ पर बीस है, तेरे सत्ताईस कैसे आगे भाई तुम्हारे श्रीदेवी कुमारी है, धनजीत कुमार के सोलह है, कन्हैया सिंह ऑफिशियल के बीस है। मैंने कहा था अगर किसी ने पूरे में से पूरे नंबर बता दिए ना, लास्ट में रोकूंगा। अब गधे ये बात बता, वो क्वेश्चन गलत नहीं हो गया जिसमें बी एंड सी थे, इतने बड़े तुरनम खाओ तुमने कि वो बी एंड सी दोनों बता दिए, नहीं बताए होंगे तो झूठ बोल रहा है, ठीक है। ठीक है भाई, आपका स्वीटी के आए है सोलह नंबर, अंजलि के सत्रह नंबर, मुरारी तिवारी सत्रह, विनीता कुमारी सत्रह, वेरी गुड, साक्षी के सोलह है, संजना के पंद्रह है, ट्रू इंडिया के तीस में से सत्रह, वाबे नूपुर प्रिया के सत्रह नंबर है, आयुषी तिवारी के चौदह नंबर है, वेरी गुड, डबल ए असजाद के सत्रह नंबर है, रिंकी साहू के पंद्रह है, अबू जफर के सत्रह है। मतलब मैं आप लोगों का स्कोर देख रहा हूँ, मतलब आप लोगों के पंद्रह प्लस तो ज्यादातर बच्चों के देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब आपका स्कोर अच्छा हो रखा है, ठीक है, ठीक है। आ, एक की सुपर चैट आई है आदित्य देवगन की, आ, लैपटॉप में पेड क्लास पर एक वीडियो बनाइए, कैसे देखे? अरे यार लैपटॉप में तो आराम से मैं आपकी पेड क्लास चलती है, ठीक है, इसमें वीडियो बनाने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चलिए आगे पूछिए। सर मैंने सत्रह अटेम्प्ट किए, कोई बात नहीं हृदय, और बारह आप क्या आया, कोई बात नहीं, धीरे धीरे आप लोग इसको बढ़ाते ही। देखो कोई बात नहीं, यहाँ पर गलतियां कर लो, ठीक है, जो भी गलतियां हुए इन गलतियों से फिर सीखा करो और कोशिश करा करो नेक्स्ट टाइम में आप लोग यहाँ पर गलती ना करें, वरना ज्यादातर मुझे आप लोगों का स्कोर पंद्रह प्लस यहाँ पर दिख रहा है। चलो फ्रेंड्स कल मिलते हैं आठ बजे कोई और दूसरी क्लास के अंदर, कल हम लोगों की मुलाकात होगी। तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना अपना। Good night, take care.